निम्नलिखित का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है आपके सामने, और इस सिंप्लीफिकेशन में आपको ध्यान क्या देना है कि आपको सबसे पहले पता होना चाहिए बॉडमास का नियम। सही है, बॉडमास का नियम अगर आपको पता है तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत इजीली बनाए जाते हैं। बॉडमास में बी फॉर ब्रैकेट होता है, सबसे स्मॉल ब्रैकेट कौन सा होता है? ये बार होता है, ध्यान रखिएगा, सबसे स्मॉल ब्रैकेट बार होता है, फिर स्मॉल ब्रैकेट आता है, फिर करली ब्रैकेट आता है और लास्ट में बिग ब्रैकेट आता है। ठीक है, तो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर ये जो है ना सबसे छोटा ब्रैकेट यहाँ पर कौन सा दिख रहा है आपको? करली ब्रैकेट सबसे छोटा दिख रहा होगा, या ये स्मॉल ब्रैकेट है। ठीक है, अब यहाँ पर भी ब्रैकेट के अंदर बहुत सारे ऑपरेशंस हैं, तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे, बॉडमास के हिसाब से डिवाइड, मल्टीप्लाई, एडिशन और सब्सट्रैक्शन करते हैं। बिल्कुल इसी सीक्वेंस में काम करेंगे। अब देखिए इस ब्रैकेट के अंदर कहीं डिवाइड नहीं है, तो अगला नंबर किसका आता है? मल्टीप्लिकेशन का। अब आप देखेंगे कि मल्टीप्लिकेशन दो जगह पर है, एक तो है एट इंटू नाइन पर और दूसरा है थ्री इंटू सेवन पर। तो आप ये दोनों ही साथ में परफॉर्म करेंगे, यानी इस ब्रैकेट को मैं कुछ इस तरीके से लिखूंगा कि एट नाइन ज़ा होता है seventy two plus thirty three minus twenty one. बोलिए बात समझ में आई आपको, क्लियर है? अब इसमें इसको ऐड कर दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन हंड्रेड एंड फाइव। अब पहले एडिशन करेंगे तो ये हो जाएगा one zero five minus twenty one, twenty one minus कर देंगे तो ये हो जाएगा एटी फोर। ठीक है, यानी इस पूरे ब्रैकेट को सॉल्व करने पर एटी फोर आया। तो अब इसको क्या लिखूंगा मैं, minus fifteen plus ninety divided by इस बिग ब्रैकेट के अंदर आएगा eighty nine minus eighty four. Clear, ये वाला ब्रैकेट मैंने सॉल्व कर चुका है तो इसे मैं हटा दे रहा हूँ। चलिए अब इसके बाद क्या करना है, इसको माइनस करूंगा तो कितना आएगा, तो ये आ जाएगा फाइव और ये डिवाइडेड बाय फाइव हो जाएगा। तो देखिए fifteen plus ninety divided by five. अब यहाँ पर एक माइनस है, एक प्लस है और एक डिवाइड है, तो हमें पता है पहले डिवाइड किया जाता है, तो डिवाइड कर दूंगा नाइन्टी को फाइव से डिवाइड करूंगा कितना आएगा, एटीन आएगा। तो ये आ गया माइनस फिफ्टीन और ये हो जाएगा प्लस एटीन, और इसका सॉल्यूशन कितना आंसर आएगा, प्लस का थ्री, यानी option B will be the right answer. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। बॉडमास याद रखेंगे, इस तरीके से सॉल्यूशन होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है। ग्यारह से पूर्णतः विभाजित होने का मतलब क्या है, आपको डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए। कोई भी संख्या दी हुई है, कितनी भी बड़ी दी हुई है, हमें क्या करना होता है, अल्टरनेट नंबर्स का सम लेना होता है और जो बच गए उनको उनका सम लेना होता है। यानी एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि जो ऑड प्लेसेस पर नंबर है उनका सम, फिर जो इवन प्लेसेस पे है नंबर उनका सम, और उनको जोड़कर सब्ट्रैक्ट करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए ऑड प्लेसेस पे कौन कौन से नंबर दिए हैं, तो देखिए वन, सेवन और वन, इनको जोड़ूंगा तो कितना आएगा, नाइन आता है। और जो बच गए नंबर वो कौन से हैं, जीरो, सिक्स और वन, इनका सम कितना होता है, सेवन होता है। इनको माइनस करने पर जो नंबर आ रहा है क्या वो जीरो, ग्यारह या ग्यारह का कोई मल्टीपल है? अगर नहीं है तो ये नंबर ग्यारह से डिवाइड नहीं होगा। इसी प्रकार दूसरा नंबर देखिए एट नाइन अगेन एट, ठीक है, तो ये क्या करूंगा मैं, eight plus nine plus एट, तो ये कितना हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव। अब जो बच गया उसे ऐड करूंगा तो जीरो सेवन एंड वन, ये कितना हो जाएगा? एट। माइनस करने पर क्या मुझे जीरो, ग्यारह, बाईस या ग्यारह का कोई मल्टीपल मिल रहा है? नहीं मिल रहा है, तो ये नंबर भी ग्यारह से डिवाइड नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन देखिए क्या है, नौ तीन नौ, बोलिए क्लियर है? तो नाइन थ्री नाइन, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, ये हो गया, ये हो गया छः तीन नौ और एक दस, माइनस करूंगा तो कितना आता है? ग्यारह आता है। तो देखिए ये जो नंबर मुझे मिला है ये या तो जीरो होना चाहिए या ग्यारह का कोई मल्टीपल, और ये ग्यारह है, यानी ऑप्शन सी मेरा सही आंसर होगा। ऑप्शन डी भी आंसर नहीं हो सकता, आप चाहें तो इसे कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो जिस प्रकार ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल है, इसी तरीके से आपको बाकी सारे डिविजिबिलिटी रूल भी पता होने चाहिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, पंद्रह आदमी एक काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, इसी काम को बीस आदमी कितने दिन में पूरा करेंगे? अब देखिए टाइम एंड वर्क में हमें एक बहुत बेसिक कंसेप्ट तो पता है, M one D one equals to M two D two होता है, सही है। साथ में एच वन और एच टू भी होता है, बट ये तब लगाया जाता है जब हमें अलग अलग वर्किंग आवर्स दिए हों, यानी जब मुझे बोला जाए कि ये लोग दिन में आठ घंटा काम करते हैं और ये लोग दिन में छः घंटा काम करते हैं, तब मैं उस फैक्टर को कंसिडर करूंगा, और एल्स यहाँ पर एच वन एच टू को मैं कंसिडर नहीं करूंगा। तो यहाँ पर नहीं दिया है तो मैं एच वन एच टू को नहीं ले रहा हूँ। एम वन यानी आदमी कितने थे? पंद्रह, दिन कितने थे? दस, इक्वल्स टू एम टू यानी आदमी थे बीस, दिन का पता नहीं, यही तो निकालना है। तो आप यहाँ से डी की वैल्यू निकाल लेंगे, कितना आएगा? दो, जीरो से जीरो काट लीजिएगा, दो से डिवाइड कर दीजिएगा, ये हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव डेज। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आएगी? Option C will be the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, तीन वर्ष पहले पति पत्नी और उसके बच्चे की औसत आयु छब्बीस वर्ष थी और पाँच वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की औसत आयु बीस वर्ष थी। पति की वर्तमान आयु है, तो देखिए आपको पति की वर्तमान आयु निकालनी है। आपको बोला गया तीन वर्ष पहले तीनों की एवरेज एज छब्बीस थी, तो क्या आप तीनों की आज की एवरेज एज बता सकते हैं? तीनों की उम्र तीन तीन साल बढ़ गई होगी तो एवरेज में भी तीन साल बढ़ेगा, यानी आज इनका एवरेज कितना होगा? ट्वेंटी नाइन ईयर्स होगा। तो इनका टोटल कितना होगा? तीन से मल्टीप्लाई करने पर एटी सेवन का होगा। बोलिए बात समझ में आई? इसी प्रकार पाँच साल पहले पत्नी और बच्चे की औसत आयु बीस थी, तो अब कितनी होगी? तो अब पच्चीस होगी, क्योंकि दोनों की एज पाँच पाँच साल बढ़ गई होगी। अभी ये दो लोग थे तो टोटल कितना आएगा? पचास आएगा। देखिए यहाँ पर तीन लोग थे, यहाँ पर दो लोग थे, माइनस कर दूंगा तो वो जो एक आदमी था उसी का डिफरेंस मिलेगा, और यहाँ पर माइनस करने पर मुझे कितना मिलेगा? थर्टी सेवन ईयर्स। तो ये है पति की वर्तमान आयु। Option D will be the right answer. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, 45 minus five of six point three divided by nine plus seven into zero point five का मान ज्ञात कीजिए। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है अगेन, तो ये कितना हो जाएगा 45 माइनस, यहाँ पर तो ये 5 रहेगा, ऑफ का मतलब एक तरीके से मल्टीप्लाई होता है, और यहाँ डिवाइड करने पर कितना आएगा, ये आ जाएगा 7, यानी 0.7 आएगा। ठीक है, इस ब्रैकेट को मैंने सॉल्व कर लिया, ये 0.7 आया, प्लस ये कितना हो जाएगा, ये 3.5 हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर पहले क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन होगा। मैंने आपको बताया था ना बॉडमास, बॉडमास में सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन है क्योंकि डिवाइड तो कहीं है नहीं, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर इनको ऐड कर, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे सेवन फाइव थर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा three point five plus three point five और ये हो जाएगा 45। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये 3.5 और ये 3.5 कैंसिल हो जाएंगे, आंसर आएगा 45। बहुत सिंपल था, इजी क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। अगर संख्या five nine A four four B thirty six से विभाजित होता है तो ए प्लस बी का अधिकतम मान ज्ञात करें या अधिकतम मान क्या होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि 36 के साथ अगर मुझे किसी नंबर को डिवाइड करना है 36 से, तो आपको दो डिविजिबिलिटी रूल पता होने चाहिए। कौन कौन से, 9 और 4 का। यानी जो संख्या 9 और 4 दोनों से डिवाइड होती है वही संख्या 36 से भी डिवाइड होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपसे पूछ रहा हूँ, 4 का डिविजिबिलिटी रूल याद है आपको? 4 का डिविजिबिलिटी रूल बोलता है कि अगर आखिरी के दो नंबर 4 से डिवाइड होते हैं तो पूरी संख्या 4 से डिवाइड होती है। आखिरी के दो नंबर हैं फोर बी, सही है। अब ये 40 होता तो भी 4 से डिवाइड होता, ये 44 होता तो भी ये 4 से डिवाइड होता, और ये 48 होता तो भी ये 4 से डिवाइड होता। तो ध्यान रखने वाली बात क्या है, ए प्लस बी का अधिकतम मान चाहिए, यानी बी की भी अधिकतम वैल्यू चाहिए और ए की भी अधिकतम वैल्यू चाहिए। तो मुझे यहाँ पर बताइए बी की अधिकतम वैल्यू क्या हो सकती है, 8 हो सकती है। तो मुझे यहाँ से बी की वैल्यू मिल गई, वो कितनी है, 8। बोलिए क्लियर है। ये अधिकतम बोला है तो मैं 8 ले रहा हूँ, अगर ये न्यूनतम बोलता तो मैं बी की वैल्यू 0 लेता। ठीक है, चलिए अब नंबर क्या बन गया है, अब नंबर बन गया five nine A four four eight. ठीक है, अब इसे कितने से डिवाइड करना है, 9 से। 9 का डिविजिबिलिटी रूल क्या बोलता है, इन सारे नंबरों का योग यानी इन सभी संख्याओं का योग 9 से विभाजित होना चाहिए। चलिए जोड़ लेते हैं, 9 5 कितना होता है, 14, 14 और 4 18, 18 4 22, 22 और 8 30, और साथ में प्लस ए भी है। तो मुझे बताइए 30 के बाद कौन सी ऐसी संख्या है जो कि 9 से डिवाइड होती है, तो आप बोलेंगे 36, यानी ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, तो 6 होनी चाहिए। तो यहाँ से मुझे ए की वैल्यू कितनी मिल गई, 6 मिल गई। बात समझ में आ रही है आपको? तो यहाँ से ए और बी दोनों की वैल्यू मिल चुकी है, तो ए प्लस बी की अधिकतम मान क्या होगा, 14, यानी option A will be the right answer. तो बहुत इजी क्वेश्चन था, अगेन कुछ भी यहाँ पर नहीं था, बस आपको ये ब्रेक करते आना चाहिए। तो हमेशा ध्यान रखेंगे जब भी कभी ऐसा कोई नंबर आता है, चाहे वो 33 हो या 36 हो, तो आपको ऐसे दो नंबरों में तोड़ना है जो कि को प्राइम हो। को प्राइम कहने का मतलब आपस में प्राइम हो, इनके बीच में कुछ कॉमन नहीं होना चाहिए। नहीं तो कोई ये भी बोल सकता था ना कि सर हम सिक्स इंटू सिक्स भी तो थर्टी सिक्स लिख सकते हैं, तो छः का डिविजिबिलिटी रूल दो बार लगाने पर क्या आंसर सही आएगा? नहीं, गलत आएगा। आपको हमेशा ऐसे दो नंबरों में तोड़ना है जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, एक व्यक्ति और उसके पिता की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच है और उस व्यक्ति और उसके पुत्र की आयु का अनुपात छह अनुपात एक है। चार वर्ष पहले यह अनुपात क्रमशः ग्यारह अनुपात चौदह और ग्यारह अनुपात एक थे, तो अब से बारह वर्ष के बाद दादा और पोते यानी बेसिकली पोता और दादा का आयु का अनुपात क्या होगा? अगेन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट मार्क कर लें, अच्छा सवाल है। यहाँ पर आपसे बोला गया है एक व्यक्ति के पिता और उसकी आयु का जो अनुपात है या उसके और उसके पिता की आयु का जो अनुपात है वो चार अनुपात पाँच है। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और उस व्यक्ति और उसके पुत्र की आयु का अनुपात छह अनुपात एक है। ये आज की स्थिति में बता रहे वो कि आज फादर, बेसिकली मैं इसको दादाजी बोलता हूँ, दादाजी, फादर और सन, ये तीन लोग हैं। ठीक है, फिलहाल दादाजी और पिताजी की आयु का अनुपात क्या है? तो दादाजी अगर पाँच के हैं, ठीक है, तो पिताजी कितने के हैं? चार के हैं। इसी प्रकार पिता और बेटे की आयु का अनुपात कितना बताया है? छह अनुपात एक बताया है। ठीक, अब पिताजी की उम्र तो आज के टाइम पे कोई एक ही होगी ना, तो मैं इस टाइम पे इसको सेम करने की कोशिश करता हूँ। ठीक, यहाँ पर क्या मल्टीप्लाई करूँ? तीन का, और यहाँ पर दो का, तो यहाँ पर भी तीन का करना पड़ेगा और यहाँ पर भी दो का करना पड़ेगा। तो अब ये रेशियो क्या आ गया? ये आ गया पंद्रह अनुपात बारह अनुपात दो। क्लियर? ये जो रेशियो आया है आपके पास, ये कब का है? ये प्रेजेंट का है, ये प्रेजेंट का है। आपसे बोला है चार साल पहले ये अनुपात क्रमशः ग्यारह चौदह और एक चार था, यानी दादाजी, पिताजी और बेटा। यहाँ पर दादाजी चौदह के थे, पिताजी ग्यारह के थे, और बेटे और पिताजी का अनुपात तो ये ग्यारह और ये एक था, यानी एक तरीके से यहाँ पर फादर को इक्वल करने की जरूरत नहीं है, फादर ऑलरेडी इक्वल है। तो यहाँ पर चार साल पहले का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा? चौदह, ग्यारह और एक। ध्यान रखिएगा ये जो रेशियो आया है ये कब का है? ये चार साल पहले का है, ये चार साल पहले का है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अंतर कितने का है, तो आप सभी जगह देखेंगे एक हिस्से का अंतर सब जगह आ रहा है। और कितने साल का अंतर आया था? चार साल का। यानी मैं बोल सकता हूँ एक हिस्सा अगर चार साल के बराबर है, एक हिस्सा अगर चार साल के बराबर है, तो यहाँ पर दादाजी की उम्र कितनी होगी? तो पंद्रह चौके साठ साल के दादाजी हैं और चार दूनी आठ साल का होता है। क्लियर? पर ये जो एज I है ये प्रेजेंट की है। कब की है? प्रेजेंट की है। आज से 12 साल बाद ये रेशियो ऐसा होगा क्या? नहीं, 12 साल में दादाजी भी 12 साल बढ़ जाएंगे, यानी दादाजी हो जाएंगे कितने के? बहत्तर के, और बेटा कितने का हो जाएगा? 20 का। ये वाली क्लियर हो गई, यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब किससे काटने का है? चार से काट लीजिए, ये पाँच आ जाएगा और ये अट्ठारह आ जाएगा, यानी रेशियो आएगा eighteen is to five. Option A will be the right answer. तो ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट था, अच्छा सवाल था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगेन सिंप्लीफिकेशन। यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, पहले ये ब्रैकेट सॉल्व करना है और साथ ही साथ ये वाला ब्रैकेट भी सॉल्व करना है। बॉडमास का नियम याद रखेंगे। इन दोनों को सॉल्व करूंगा तो कितना आएगा, सिर्फ ऐड ही दो बस करना है और कुछ भी अंदर है नहीं। तो यहाँ पर यह आ जाएगा one zero six divided by two plus बड़ा ब्रैकेट, करली ब्रैकेट, छोटा bracket, seventy five divided by five fifteen कितना होता है, तो ये पाँच होता है, प्लस सिक्स हो जाएगा इंटू टू। बोलो क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो अब देखिए ये स्मॉल ब्रैकेट तो खत्म हो चुका, यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ग्यारह, तो ये हो जाएगा ग्यारह इंटू दो। अब करली भी खत्म हो चुका है तो बिग ब्रैकेट के अंदर आएगा ग्यारह इंटू दो, यहाँ पर है प्लस, यहाँ पर है एक सौ छः डिवाइडेड बाई टू। इसे तो मैं सिंपल डिवाइड कर सकता हूँ, है कि नहीं? सिंपल डिवाइड करूंगा, ये कितना आएगा फिफ्टी थ्री प्लस ये कितना आ जाएगा बाईस, यानी आंसर कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव, यानी option A will be the right answer. Simple question again, BODMAS का रूल सही तरीके से सही जगह पे अप्लाई करेंगे, आपको क्वेश्चंस बिल्कुल इजीली बन जाएंगे। चलिए आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, यदि पैंतीस संख्याओं का औसत बाईस है, पहली सत्रह संख्याओं का औसत उन्नीस है और अंतिम सत्रह संख्याओं का औसत बीस है, तो अट्ठारहवीं संख्या ज्ञात करें। अगेन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट मार्क कर लें इसे। तो देखिए आपसे बोला गया है टोटल है पैंतीस संख्याएं, कितनी? पैंतीस संख्याएं हैं, जिसमें से पहली सत्रह का आपको एवरेज बताया हुआ है। पहली सत्रह यानी एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ यहाँ से यहाँ तक का कुछ, अठारहवीं छूटी और फिर आखिरी सत्रह, तो यहाँ से देखिए आखिरी सत्रह में बीच में एक नंबर छूटेगा, यानी यहाँ पर सत्रह, यहाँ पर सत्रह, तो सत्रह और सत्रह चौंतीस हो गई, और बीच की एक संख्या जो कि अट्ठारहवीं संख्या थी इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। एटीन्थ नंबर की जो संख्या है इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। कैसे निकालेंगे? तो देखिए पैंतीस संख्याओं का औसत कितना दिया है, बाईस दिया है। कितना? बाईस। जो शुरू की सत्रह है इनका औसत कितना है, उन्नीस है, और जो आखिरी की सत्रह है इनका औसत कितना है, बीस है। ये बात आपको समझ में आई? मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब देखिए पहला तरीका तो ये कि मैं यहाँ पर सीधा सीधा जो टोटल वाला मेथड होता है वो लगा लूँ। टोटल वाला मेथड क्या बोलता है कि ये अगर बाईस संख्याएं हैं और ये पैंतीस संख्याओं का एवरेज है तो मैं बोल बोलूँगा पैंतीस इंटू बाईस, ये आ जाएगा मेरा पैंतीस संख्याओं का टोटल। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद मैं क्या करूँगा, ये जो शुरू की सत्रह संख्याएं थी ना, यहाँ पर इनका टोटल निकालूंगा तो ये कितना आएगा, सत्रह इंटू उन्नीस, ये इनका टोटल आ जाएगा और यहाँ पर आखिरी वाले में सत्रह इंटू बीस हो जाएगा। बोलिए क्लियर, बात समझ में आई? तो ये सत्रह इंटू उन्नीस कितना होगा? तो सत्रह इंटू उन्नीस होता है थ्री ट्वेंटी थ्री, ठीक है। और यही बीस से मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना होगा? तो बीस से मल्टीप्लाई करने पर आएगा ये तीन सौ चालीस। इसी प्रकार अगर मैं निकालूंगा बाईस इंटू पैंतीस कितना होता है, तो ये होता है सात सौ सत्तर। तो बेसिकली मुझे करना क्या है कि मुझे इस टोटल में से शुरू की सत्रह और आखिरी की सत्रह निकाल देनी है, तो इसकी वैल्यू मुझे मिल जाएगी। यानी ये भी माइनस करना है और ये भी माइनस करना है, यानी टोटल अगर एक तरीके से देखूं तो six six three, six sixty three मुझे इसमें से माइनस करना है। बोलिए क्लियर है, समझ में आ गया? तो यहाँ पे अगर मैं इसे माइनस कर लेता हूँ तो कितना आएगा? माइनस करने के बाद मुझे मिलेगा वन ज़ीरो सेवन। इसमें से इसको अगर मैं माइनस करूंगा तो वन ज़ीरो सेवन मिलेगा, यानी option A will be the right answer. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? टोटल वाली मेथड मैंने यहाँ पर लगाई है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन है सत्रह क्रमागत संख्याओं का योग 289 है, उन दस अन्य क्रमागत संख्याओं का योग क्या होगा जिनकी पहली संख्या पहले समुच्चय की क्रमागत संख्याओं के औसत से पांच अधिक हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया लेवल का। देखिए क्वेश्चन में आपसे क्या बोला है कि सत्रह क्रमागत संख्याओं का योग आपको दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद बोला है कि उन दस संख्याओं या उन दस क्रमागत संख्याओं का योग बताइए जिनकी पहली संख्या पहले समुच्चय की क्रमागत संख्याओं के औसत से पांच अधिक है, यानी पहले मुझे इनका एवरेज निकालना पड़ेगा। बोलिए क्लियर है? एवरेज कैसे निकालते हैं? तो देखिए एवरेज का तो हम सभी को पता है, एवरेज क्या होता है? तो एवरेज होता है total sum, sum upon total number, यानी योग बटे संख्या। तो यहाँ पर मुझे योग दिया हुआ है 289, इसे मुझे कितनी संख्याएं हैं सत्रह से डिवाइड करना है तो एवरेज मिल जाएगा। ये क्या है, सत्रह का स्क्वायर ही तो है, माइनस डिवाइड कर दीजिएगा तो सत्रह आएगा, यानी मुझे एवरेज कितना मिल गया, सत्रह मिल चुका है। इस एवरेज से पाँच अधिक, यानी यहाँ पर मुझे पाँच जोड़ना पड़ेगा तो कितना आएगा, बाईस आएगा। ये है पहली संख्या। कौन सी, किसकी पहली संख्या? ये जो अन्य दस संख्याएं लेनी है ना मुझे, उसकी पहली संख्या है बाईस। तो इसके बाद वाली कौन सी होगी, तो वो होगी तेईस। उसके बाद वाली कौन सी होगी, तो वो होगी चौबीस। उसके बाद वाली कौन सी होगी, तो वो होगी पच्चीस, फिर छब्बीस। इस प्रकार से मुझे दस संख्याएं लेना है और इनका योग बताना है। तो अब देखिए दस संख्याओं की अगर मैं बात करूं तो मैं आपसे पूछ रहा हूं दस संख्याओं में एवरेज कितना होता है, तो आप बोलेंगे पांचवी और छठी संख्या के बीच एवरेज निकलता है। तो ये पहली है, ये दूसरी है, ये तीसरी, चौथी, पांचवी और छठी होगी सत्ताईसवीं, इनके बीच में आएगा इनका एवरेज जो कि होगा 26.5। बोलिए क्लियर है? और इनका अगर मुझे टोटल निकालना है, ये टोटल दस संख्याएं इनका टोटल निकालना है, तो टोटल निकालने का ज़्यादा सटीक तरीका क्या होगा? सटीक तरीका होगा एवरेज इंटू नंबर, यानी जो भी औसत है उसे संख्या से गुणा कर दीजिए। एवरेज हमने कितना निकाला, 226.5 और संख्याएं कितनी थी 10, तो टोटल कितना हो जाएगा 265, यानी option B will be the right answer. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, अच्छा सवाल था। अगर आपको ज़्यादा डिटेल में समझना है तो आप क्रेजी Gk_Tricks की प्लेलिस्ट में जाकर Maths की प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं। वहां पर मैंने एवरेज में ये सारे कंसेप्ट बहुत डिटेल में समझाए हुए हैं और अगर आपने वहां से पढ़ लिया तो इस टाइप के क्वेश्चन बिल्कुल विद इन सेकेंड्स आपसे बन जाएंगे। चलिए आइए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, पांच अंकों की वह सबसे बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जो 81 से पूर्णतः विभाजित हो। तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए आप बिल्कुल भी कोई मेथड ना लगाएं, आप सीधा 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 ऑप्शंस के थ्रू जाएं। देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए 81 का मतलब क्या होता है कि 9 से दो बार डिवाइड होना चाहिए, सही है, 9 से दो बार डिवाइड होना चाहिए, तभी तो मैं बोलूँगा कि वो 81 से भी डिवाइड होगा। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर ये जितने भी नंबर्स हैं, अगर कोई ऐसा नंबर है जो कि 9 से भी डिवाइड ना होता हो तो वो 81 से तो डिवाइड हो ही नहीं सकता। जैसे ये नंबर 9 से ही डिवाइड नहीं होता, 81 से कहाँ से होगा? बात समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? ये संख्या 9 से ही डिवाइड नहीं होती, 81 से कहाँ होगी? तो अब मेरे पास बची एक कुल मिलाकर दो ऑप्शन, ठीक है। अब इसे मुझे क्या करना है कि ये 9 9 9 9 9 इसे मैं दो बार 9 से डिवाइड करके देख लेता हूँ। अगर दो बार 9 से डिवाइड होता है यानी यही वो संख्या है। जैसे इसे पहली बार करूंगा तो ये कितना आएगा 1 1 1 0 6, ठीक है। अब अगेन 9 का डिविजिबिलिटी रूल लगा दूं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये, तो ये अगेन 9 से डिवाइड होता हुआ दिखेगा, यानी यही मेरा सही आंसर है। यहाँ पर ये चीज़ फॉलो नहीं होगी, एक ही बार 9 से डिवाइड होगा, दूसरी बार नहीं होगा, तो ऑप्शन बी ही मेरा सही आंसर है। और इस टाइप के क्वेश्चन में आपको बिल्कुल स्ट्रिक्टली बोल रहा हूँ ऑप्शन से ही जाइएगा। अदर मेथड भी है, प्रॉपर मेथड भी है। क्या प्रॉपर मेथड है? तो आप सबसे बड़ी संख्या ले लीजिए 5 अंकों की और इसे 81 से डिवाइड कर लीजिए। तो अब आपको 81 का टेबल पढ़ना पड़ेगा, तो उससे बेटर क्या होगा कि आप ऑप्शन से जाइए, वो ज़्यादा ईजी पड़ेगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, 5 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 75 है, निम्नलिखित में से किस संख्या को जोड़ने पर औसत 76 होगा? अब देखिए क्योंकि एक ही संख्या बड़ी है, पहली बात तो 5 क्रमागत संख्याएं यानी 1 2 3 4 5, और ये विषम संख्याएं हैं यानी इनकी जो तीसरी संख्या है वो है 75, तो इसके बाद वाली कौन सी होगी? इसके बाद वाली होगी 77 और इसके बाद होगी 79। आपको एवरेज कितना लाना है? 76 लाना है, यानी अगर आप चाहते हो कि एवरेज एक बढ़े तो आपको यहाँ नंबर में 2 बढ़ाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये कि आपको अगला नंबर 81 ऐड करना पड़ेगा, तब जाकर एवरेज 76 पर आ पाएगा, यानी option B will be the right answer. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? अगेन ये पूरा कंसेप्ट मैंने एवरेज में पढ़ा रखा है आपको। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। पांच विषयों में रवि के औसत प्राप्तांक डेढ़ सौ हैं, लेकिन गणना करने पर त्रुटि के कारण गणित में मिले 43 अंक को 23 पढ़ लिया गया था। सही औसत ज्ञात करें। सबसे पहले तो ये देखिए उससे मिले कितने थे, 43। आपने गिना कितना, 23। तो आपको बढ़ाना है या कम करना है, तो ऑब्वियसली बढ़ाना है। अब आप ये देखें कितना बढ़ाना है, तो आप बोलेंगे सर 20 नंबर बढ़ाने हैं। कितने नंबर बढ़ाने हैं, 20 नंबर। और अगर आपको 20 नंबर बढ़ाने हैं तो सभी पांचों सब्जेक्ट्स में इसका असर देखने मिलेगा। तो कुल मिलाकर चार चार नंबर सभी सब्जेक्ट में बढ़ेंगे, या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि एवरेज में चार नंबर बढ़ जाएगा, यानी option A will be the right answer. तो इतना ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। क्लियर है? अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, सात हजार दो सौ रुपए की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज रुपए में क्या होगा? प्रति वर्ष 20% की दर से 18 महीने के लिए यदि ब्याज की गणना अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की जाती है तो। तो देखिए बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको पता है इसे हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है। जैसे ही मैं हाफ ईयरली की बात करता हूं तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 20% से घटकर हो जाएगा कितना, 10%। पर ध्यान रखिएगा अगर 18 महीने की बात कर रहा हूं तो 6-6 महीने के यहाँ पर 3 स्लॉट बनेंगे, यानी 10% के हिसाब से आपको 3 साल का पेड़ बनाना है। बस बात इतनी सी है। और क्योंकि 10 साल की बात है तो मैं इसको 1000 ले लेता हूँ कुछ इस तरीके से। तो 1000 का 10% 100, 100 और 100 होगा। क्लियर है? यहाँ से मैं 10% ले लूँ तो ये 10 हो जाएगा, और फिर यहाँ पर इसका 10% 10 हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा और ये 1 हो जाएगा। कुल मिलाकर जो सी आई बनेगा, सी आई बनेगा, कंपाउंड इंटरेस्ट बनेगा, वो बनेगा थ्री थर्टी वन रुपीज़ का। क्लियर? अब यहाँ पर बात समझने की कोशिश करिएगा, जब मैंने प्रिंसिपल को 1000 रुपये लिया तब मेरा सी आई बना थ्री थर्टी वन रुपीज़। फिलहाल मेरा प्रिंसिपल कितना है, 7200। तो मैं बोलूँगा अगर मेरा थाउजेंड सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड के बराबर है तो एक की वैल्यू 7.2 होगी या नहीं होगी, और अगर एक की वैल्यू 7.2 है तो 331 की वैल्यू 2383.2 होगी। अब इस पॉइंट टू को अगर इग्नोर कर दूं क्योंकि बहुत छोटा सा नंबर है, तो रुपीस में क्योंकि आपसे पूछा था तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option D will be the right answer. तो इसे मैं बोल सकता हूँ कि ये राउंड ऑफ भी करके पूछा जा सकता है, या उसने क्या किया है कि पैसे को नहीं गिना है, डेसिमल में नहीं लिया, उसने सीधा सीधा रुपीस में पूछा था आपसे, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। बोलिए क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। एक आदमी सात हजार रुपए का निवेश करता है आठ प्रतिशत वार्षिक दर पर दर से दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर, और दस हजार रुपए समान धनराशि या समान अवधि के लिए समान दर पर वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर परिपक्वता पर कुल ब्याज और कुल राशि क्रमशः क्या होगी? तो आपसे पूछा गया है कि जब ये परिपक्वता हो जाएगी, यानी जब ये टेन्योर खत्म हो जाएगा, दो साल कंप्लीट हो जाएंगे, तो आपसे पूछा है कि कुल ब्याज कितना होगा और कुल राशि कितनी होगी। कुल राशि का मतलब वो आपसे अमाउंट पूछ रहा है और ब्याज का मतलब आपसे इंटरेस्ट पूछ रहा है। तो देखिए, पहले तो आपको ये समझना होगा कि सात हज़ार रुपये उसने दो साल के लिए इन्वेस्ट किए हैं आठ परसेंट पर, सिंपल इंटरेस्ट पर। तो यहाँ पर टोटल उसे आठ दूनी सोलह परसेंट मिलेगा। सात हज़ार का सात हज़ार का सोलह परसेंट यानी सोलह बटे सौ। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? तो यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ, यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि उसे जो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो मिलेगा दो जीरो से दो जीरो काटने के बाद सेवन सिक्सटीन इंटू सेवन कर लेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बारह और एक जीरो, तो ये हो जाएगा ग्यारह सौ बीस रुपये उसे ब्याज मिलेगा सिर्फ पहले वाले हिस्से से। दूसरे वाले हिस्से से क्या प्राप्त होगा, तो दूसरे वाले हिस्से से दस हजार के हिसाब से उसे आठ परसेंट दो साल तक मिलेगा, वो भी सीआई के फॉर्म में। ठीक है, जब मैं बात करता हूं सीआई की, तो यहां पर मुझे ये देखना होता है कि सीआई में इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट भी मिलता है। ठीक है, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट भी मिलता है, तो मुझे कुल मिलाकर दस हजार का दस हजार का सोलह पॉइंट सिक्स फोर परसेंट मिलेगा। अपॉन में हंड्रेड और कर लेता हूँ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे और ये हो जाएगा सोलह सौ चौंसठ रुपये। इतना मुझे इंटरेस्ट मिलेगा। तो यहाँ पर ऐड कर लूंगा तो कितना हो जाएगा, तो ये आ जाएगा चार, ये आ जाएगा आठ, ये आ जाएगा सात और ये हो जाएगा दो, तो टू सेवन एट फोर ये मुझे कुल इंटरेस्ट मिलेगा। ये एस I वाला पार्ट था और ये सी आई वाला पार्ट था। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर एक ही ऑप्शन दिख रहा है, option B will be the right answer. वैसे भी ऑप्शन ए और ऑप्शन डी तो वैसे ही कैंसिल हो गए थे। उसने पूछा था पहले ब्याज बताओ बाद में कुल राशि बताना, यानी बाद में अमाउंट बताना। भाई साहब ने पहले कुल राशि बता दी, तो यहाँ पर ये दो ऑप्शन तो पहले गलत हो गए। अब बी और सी में से ही कोई ऑप्शन बचा था, उसमें से भी मैंने यहाँ पर देख लिया कि ये 84 आ रहा है और ये 48 आ रहा है। तो मैंने जैसे ही देखा यहाँ पर 4, तो मैंने मारा टिक ऑप्शन बी और बढ़ गया आगे। तो मेरे को पूरा कैलकुलेशन भी नहीं करना पड़ा। तो यहाँ पर ये छोटी छोटी सी बातें हमारे एग्जाम में टाइम को बचा सकती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, साधारण ब्याज पर उधार दी गई राशि नौ हज़ार नौ सौ बीस रुपये दो साल बाद बारह हज़ार आठ सौ रुपये पाँच साल बाद वार्षिक ब्याज पर प्राप्त होती है, दर ज्ञात करें। यानी आपसे बोला गया है कि साधारण ब्याज पर आपने कुछ राशि उधार दी, दो साल में आपको इतना रुपए मिलता है और पाँच साल में आपको इतना रुपए मिलता है, तो बताइए ब्याज की दर क्या थी। तो देखिए यहाँ पर है ये टू इयर्स के लिए नौ हज़ार नौ सौ बीस रुपये, फाइव ईयर्स के लिए आपका ये हो जाता है बारह हज़ार आठ सौ रुपये। क्लियर? तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या देखूंगा कि यहाँ पर कितने साल का अंतर है। तो आप बोलेंगे सर तीन साल का अंतर है। कितने साल का अंतर है? तीन साल का अंतर है। और रुपए में कितने का अंतर है? तो रुपए में अंतर है दो हज़ार आठ सौ अस्सी का। माइनस कर देंगे 2880 का अंतर है। क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। अब इसे अगर मैं तीन से डिवाइड कर दूं, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट है तो हर साल बराबर पैसा मिलता है। तीन साल में इतना मिला तो एक साल में कितना मिलेगा, तीन से डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा नौ सौ साठ रुपये। ठीक है, नौ सौ साठ रुपये हर साल मिलता है, तो दो साल में कितना मिला होगा बता सकते हैं? तो दो से ही तो मल्टीप्लाई करना है, उन्नीस सौ बीस रुपये। अगर दो साल में, यानी जो भी प्रिंसिपल का ईयर था जब आपने जमा किया था, वहां से सेकेंड ईयर में कितने साल, दो ही साल तो हुए, तो मैं आपसे ये बोल सकता हूँ कि यहाँ से यहाँ तक आने में इसे उन्नीस सौ बीस रुपये एज अ इंटरेस्ट मिला होगा। यानी ये जो दो साल का टोटल पैसा है, इसमें से अगर मैं उन्नीस सौ बीस रुपये माइनस कर दूं तो ये मेरा क्या हो जाएगा, ये मेरा प्रिंसिपल हो जाएगा। क्वेश्चन में मुझसे प्रिंसिपल नहीं पूछा, इंटरेस्ट पूछा है। इंटरेस्ट कैसे निकालूंगा, इंटरेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकालूंगा, तो टोटल इंटरेस्ट एक साल का कितना होता है नौ सौ साठ, प्रिंसिपल कितना है आठ हज़ार, इंटू करूंगा किससे, हंड्रेड से। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? तो ये कितना हो जाएगा बारह परसेंट, यानी option C will be the right answer. तो इस टाइप के क्वेश्चन भी मैंने आपसे सीरीज में डिस्कस किए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे क्वेश्चंस देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, चौबीस सौ रुपये चार वर्षों में तीन हजार दो सौ चौंसठ रुपये हो जाते हैं, ब्याज की दर एक परसेंट से बढ़ जाए तो चार वर्षों का नया मिश्रधन क्या होगा। अगेन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। आपसे क्या बोला है कि इतना पैसा इतना हो जाता है चार साल में, अगर ब्याज की दर को एक परसेंट से बढ़ा दूं तो आपको हर साल एक परसेंट ज़्यादा मिलने लगेगा, तो चार साल में टोटल चार परसेंट ज़्यादा मिलेगा। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो सिंपल इंटरेस्ट में हमेशा प्रिंसिपल पर ही लगता है, यानी अगर मैं इसका चार परसेंट निकाल लूँ, किसका, चौबीस सौ का, तो चौबीस सौ का चार परसेंट निकालना कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स रुपीज़। यानी मैं बोल सकता हूँ कि अगर हर साल या आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट एक परसेंट से बढ़ गई है, यानी हर साल एक परसेंट ज़्यादा मिलेगा, तो चार साल में चार परसेंट ज़्यादा मिलेगा, या रुपयों में बात करूं तो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ ज़्यादा मिल जाएंगे चार सालों में। तो जो पहले मिल रहा था वो तो मिलेगा ही मिलेगा, यानी तीन हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये तो मिलेगा ही मिलेगा, इसके साथ नाइन्टी सिक्स रुपीज़ एक्स्ट्रा मिलने लगेंगे इस एक परसेंट के कारण, यानी टोटल कितना हो गया आपका, तो यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, एक कैरी सिक्स, एक कैरी थ्री एंड थ्री, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार तीन सौ साठ। Option D will be the right answer. Simple, बात समझ में आ गई आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, किसी मूलधन पर ढाई वर्षों में मिश्रधन मूल का छह बटा पाँच हिस्सा हो जाता है, ब्याज की दर ज्ञात करें। देखिए अमाउंट जो है वो कितना हो जाता है, प्रिंसिपल का सिक्स बाय फाइव हो जाता है। तो मैं यहाँ से क्या बोल सकता हूँ, अमाउंट और प्रिंसिपल का जो रेशियो है वो सिक्स बाय फाइव है। ठीक है, यानी कितने परसेंट हो गया, तो मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ से ये सीधा सीधा बीस परसेंट बढ़ गया। देखिए पाँच में एक हिस्सा बढ़ा, पाँच में एक हिस्सा बढ़ा, यानी कितना परसेंट बढ़ गया? बीस परसेंट। कितने साल में? ढाई साल में। तो आपको अगर ढाई साल में 2.5 इयर्स में 20 परसेंट मिलता है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट तो हमेशा एक साल का होता है, तो एक साल का कितना होगा? तो 20 को 2.5 से डिवाइड कर लेंगे। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई? डेसिमल हटाएंगे, जीरो लगाएंगे, डिवाइड कर लेंगे तो ये हो जाएगा आठ परसेंट, यानी option D will be the right answer. Again बहुत ही सिंपल और इजी क्वेश्चन। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, पाँच हजार रुपए की राशि प्रति वर्ष पंद्रह प्रतिशत की दर से निवेश की जाती है, साधारण ब्याज यह राशि कितने समय में छह हजार पाँच सौ रुपये हो जाएगी? यानी साधारण ब्याज से यह राशि कितने समय में छह हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए ना कि आपको इंटरेस्ट कितना मिला। भाई पाँच हज़ार थी, छह हज़ार पाँच सौ हो गई, यानी मैं बोल सकता हूँ पंद्रह सौ का इंटरेस्ट मिल गया। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं आपसे पूछूं कि पाँच हज़ार रुपये पर इतना मुझे चाहिए, यानी ये सिंपल इंटरेस्ट है, तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है P R T upon hundred का, यही होता है। तो यहाँ पर ये तो मुझे पता है प्रिंसिपल कितना है पाँच हज़ार, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पता है पंद्रह परसेंट है, टाइम का नहीं पता, अपॉन में हंड्रेड लिखना है। तो यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, पंद्रह से ये पंद्रह कड़े आएगा तो यहाँ पर सौ बचेगा, पचास से फिर काट लीजिएगा दो आ जाएगा, तो टाइम की वैल्यू आपकी अपने आप दो साल आ जाएगी, यानी option A will be the right answer. तो यहाँ पर बेसिकली मैंने किया क्या, कुछ भी तो नहीं, सिंपल इंटरेस्ट निकाला और पीआरटी का फॉर्मूले में पुट कर दिया, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी अगेन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, गोल्डन रूल रेशियो प्रपोर्शन पढ़ाया हुआ है, प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर बेसिकली मुझे डिनोमिनेटर में नंबर, नंबर को लाना है, यानी मुझे पता है कि x upon A equals to Y upon B equals to Z upon C की जब भी कंडीशन आएगी तो यहाँ पर x ratio Y ratio Z क्या होगा, ये होगा A ratio B ratio C. ठीक है, तो यहाँ पर पहले मुझे इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। कैसे करूँगा, चार छः और नौ का एलसीएम ले लेता हूँ, कितना आएगा थर्टी सिक्स। तो मैं इन सभी नंबर को यानी six P, four P, six Q और नाइन are को मैं क्या करूँगा थर्टी सिक्स से डिवाइड कर देता हूँ। सभी नंबरों को थर्टी सिक्स से डिवाइड कर दूंगा तो ये कितना आ जाएगा, ये नौ आ जाएगा, ये छः आ जाएगा और ये चार आ जाएगा। तो मैं बोल सकता हूँ P upon nine equals to Q upon six equals to R upon four. तो P ratio Q ratio R क्या हो जाएगा, nine ratio six ratio four, यानी option B will be the right answer. I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। बहुत ही बेसिक से क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन ही पूछता है एमटीएस में, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में बनने चाहिए विदाउट एनी डिले, बिल्कुल सेकंड्स में इस टाइप के क्वेश्चंस के आंसर आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, यदि नौ वर्षों का साधारण ब्याज मूलधन का 45 प्रतिशत के बराबर है तो वार्षिक ब्याज की दर क्या होगी? बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन नहीं हो गया भाई। नौ साल में साधारण ब्याज मूलधन का 45 परसेंट मिला है, यानी एक साल में कितना परसेंट मिला होगा, तो नौ से डिवाइड कर दीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, पाँच परसेंट। और अगर एक साल में पाँच परसेंट मिलता है तो यही तो है रेट ऑफ इंटरेस्ट। भाई जो परसेंटेज आपको एक साल में मिलता है वही तो आपकी ब्याज की दर होती है, यानी option A will be the right answer. तो यहाँ तो कुछ भी नहीं था, है कि नहीं? चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, पहले, दूसरे और तीसरे वर्ष के लिए ब्याज की दर क्रमशः पाँच परसेंट, सात परसेंट और दस परसेंट है। पंद्रह सौ रुपये का साधारण ब्याज तीन वर्ष और ढाई वर्ष के लिए ज्ञात करें। अब देखिए यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट की बात की गई है, तो आपसे पता है कि सिंपल इंटरेस्ट तो सिंपल ही लगता है, यहाँ पर कंपाउंडेड तो लगना नहीं है। तो यहाँ पर मुझे पता है पहले साल पाँच परसेंट मिलेगा, दूसरे साल सात परसेंट मिलेगा और तीसरे साल दस परसेंट मिलेगा। यानी अगर मैं बात करूँ तीन साल की तो सात पाँच बारह और दस बाईस परसेंट क्या मिलेगा मुझे, बाईस परसेंट मिलेगा। किसका बाईस परसेंट? मूल का, जो कि है पंद्रह सौ रुपये, यानी पंद्रह सौ रुपये का बाईस परसेंट ये पैसा मिलेगा मुझे थ्री ईयर्स के लिए एज सिंपल इंटरेस्ट। बोलिए बात समझ में आई? अगर यही चीज़ मैं ढाई वर्ष के लिए देखूं तो क्या होगा, तो देखिए ढाई वर्ष के लिए पहला साल कंप्लीट है तो पाँच परसेंट पूरा मिलेगा, दूसरा साल भी कंप्लीट है तो सात परसेंट पूरा मिलेगा, पर क्योंकि तीसरा साल आधा ही हुआ है तो यहाँ पर मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आधा मिलेगा, यानी पाँच परसेंट, सात परसेंट और तीसरे साल का आधा यानी अगेन पाँच परसेंट, यानी टोटल कितना हो गया सत्रह परसेंट। ये किसका, पंद्रह सौ का मूल का। बोलिए बात समझ में आई, क्लियर है? यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमें तीन साल और ढाई साल का सिंपल इंटरेस्ट मिल जाएगा। मल्टीप्लाई करते हैं, ये देखिए बाईस इंटू बाईस इंटू पंद्रह सौ बटे सौ परसेंटेज का दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब पंद्रह इंटू बाईस करना है तो सीधा मल्टीप्लाई करते हैं, पंद्रह दूनी तीस का जीरो, तीन कैरी, पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ तीस रुपये ये आपको एज अ सिंपल इंटरेस्ट मिलेगा तीन साल के लिए। अब ढाई साल के लिए सत्रह परसेंट मिलना था तो परसेंट से दो जीरो कैंसिल, मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, यहाँ पर कितना आएगा तो देखिए मल्टीप्लाई करके ये आता है दो सौ पचपन रुपये। बोलिए क्लियर है, दो सौ पचपन रुपये। तो यहाँ पर मुझे क्या पता चला कि option A will be the right answer. बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, सेवेंटी सिक्स रुपये प्रति किलोग्राम के चावल को सिक्सटी फोर रुपीज़ प्रति किलोग्राम चावल के साथ किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए कि मिश्रण का मूल्य बहत्तर रुपये सेवेंटी टू रुपीज़ पर के जी हो जाए। तो देखिए सिंपल एलिगेशन का क्वेश्चन है, आपको क्या करना है, सेवेंटी सिक्स और सिक्सटी फोर वाले को मिलाना है। कैसे मिलाना है कि बनने वाला जो मिक्सचर है वो सेवेंटी टू का बने, तो यहाँ पर मुझे रेशियो का पता चल जाएगा। माइनस कर लीजिएगा, ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा छः दो आठ अनुपात चार, यानी रेशियो निकल कर आएगा दो अनुपात एक, यानी option C will be the right answer. I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। यदि एक रुपए पर एक माह के लिए एक पैसा साधारण ब्याज प्राप्त होता है तो ब्याज की दर ज्ञात करें। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको ये पता है कि एक रुपए पर एक पैसा मिलता है। वैसे एक रुपए में होते कितने पैसे हैं? सौ पैसे होते हैं, है कि नहीं? तो आपको टोटल अगर मैं परसेंटेज वाइज पूछूं तो एक पैसा बटे सौ पैसा इंटू हंड्रेड तो ये हो जाएगा एक परसेंट, यानी आपको हर महीने एक परसेंट साधारण ब्याज के रूप में मिल रहा है। फिलहाल ये एक महीने का है। अगर मुझे ब्याज की दर निकालनी है तो वो होती है साल के हिसाब से, यानी अगर एक महीने में एक परसेंट मिल रहा है तो बारह महीने में बारह परसेंट के हिसाब से आपको पैसा मिलेगा। यानी वार्षिक अगर दर की बात करूं या साल की बात करूं तो ये होगा बारह परसेंट। बोलिए क्लियर है? अगेन बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। एक कक्षा में लड़कों और लड़कियों के अंकों का औसत ए प्लस ए है, ठीक है। लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात तीन अनुपात एक है। यदि लड़कों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत ए प्लस वन है तो लड़कियों द्वारा प्राप्त अंकों का औसत ज्ञात करें। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। आपको क्या पता है? आपको ये पता है कि यहाँ पर टोटल क्लास यानी जो पूरे विद्यार्थी हैं, लड़के और लड़कियां, सबका मिलाकर अगर एवरेज देखोगे तो ए आता है। अगर सिर्फ लड़कों की बात करूं तो एवरेज आता है ए प्लस वन, ठीक है। यहाँ पर लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात भी दिया हुआ है, यानी अगर आपसे बोला जाए कि लड़के कितने हैं तो मैं बोलूंगा तीन और लड़कियां कितनी हैं तो एक। अभी इसको ऐसा मान लेते हैं। तो टोटल स्टूडेंट कितने हुए? चार। तो अब आप यहाँ पर अगर टोटल वाले मेथड से जाएंगे तो आपको पता है कि अगर चार लोग हैं और सबका एवरेज ए है तो यहाँ पर टोटल आएगा फोर ए, ठीक है। अब ये जो टोटल है ये लड़के और लड़कियों के टोटल को मिलाकर ही बना होगा। तो अगर मैं लड़कों का टोटल निकालूं तो देखिए लड़के कितने थे? तीन, इनका एवरेज क्या था? ए प्लस वन, ठीक है। बात समझ में आई? यहाँ पर लड़कियां कितनी हैं? एक, और इनका एवरेज कितना है ये नहीं पता, सपोज मैं एक्स मान लेता हूँ। तो बेसिकली मुझे इस एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन नहीं हो गया। ये कितना हो जाएगा? Four A equals to three A plus three plus X equal to के उधर ले चलेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? ए माइनस थ्री, और यही है लड़कियों का एवरेज, यानी option D will be the right answer. वैसे भी अगर आप ऑप्शन को ध्यान से देखते तो आपको समझ में आ जाता कि एक ही ऑप्शन है जो ए माइनस थ्री दे रहा है और कहीं पर भी A minus two, A minus one नहीं है, तो एक माइनस वाला ही ऑप्शन सही हो सकता था, क्योंकि अगर लड़कों का एवरेज ज़्यादा है, टोटल एवरेज से लड़कों का एवरेज ज़्यादा है तो लड़कियों का कम ही होगा, लड़कियों का एवरेज कम ही होगा, तभी तो दोनों का मिलाकर ए बनेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई आपको, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। एक शहर की जनसंख्या में 2018 में 15% और 2019 में 10% की वृद्धि हुई।
एक महामारी के कारण 2020 में 10 प्रतिशत की कमी आई। तीन वर्षों में शहर की जनसंख्या कितने प्रतिशत से वृद्धि हुई या बढ़ गई? तो आपसे बेसिकली क्या पूछा है कि 2018, 19 और 20 के बाद टोटल कितने परसेंट जनसंख्या बढ़ी है? तो देखिए सबसे पहले तो 15 परसेंट बढ़ी थी, फिर 10 परसेंट बढ़ी थी, फिर 10 परसेंट कम हो गई, यानी एक बार प्लस 15 परसेंट है, फिर एक और बार प्लस 10 परसेंट है और फिर एक बार माइनस टेन परसेंट है। बोलिए ये बात समझ में आ गई आपको? यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको पता है कि अगर सक्सेसिव मल्टीप्लिकेशन लगाते हैं हम तो हमने फॉर्मूला पढ़ रखा है x plus y plus x y upon hundred, ठीक है, ये है हमारा सक्सेसिव परसेंटेज का टोटल चेंज। तो यहाँ पर पहले मैं इन दो की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मुझे पुट करने पर क्या मिलेगा, तो यहाँ पर आएगा 10 और 15, टोटल कितना हो गया, ये तो 25 हो गया, प्लस यहाँ पर आएगा 10 इंटू पंद्रह यानी वन फिफ्टी अपॉन हंड्रेड, तो कुल मिलाकर ये कितना हो जाएगा 26.5, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। इसका जो सक्सेसिव डिस्काउंट आया, या डिस्काउंट नहीं बोलूँगा मैं, जो सक्सेसिव मल्टीप्लिकेशन करने के बाद जो इफेक्टिव परसेंटेज चेंज आया वो आया 26.5 परसेंट, यानी एक बार 15 परसेंट बढ़ा, एक बार 10 परसेंट बढ़ा, यानी कुल मिलाकर कितना बढ़ा 26.5 परसेंट बढ़ा, और इसके बाद 10 परसेंट कम हो गया, इसके बाद 10 परसेंट कम हो गया। तो अगेन इसी फॉर्मूले में पुट करूंगा मैं और यहाँ से मैं आंसर निकाल लूंगा, बट याद रखेंगे जहां पर कम हुआ वहां पर माइनस का साइन लेंगे। तो अगर x की वैल्यू इस बार मैं 26.5 ले रहा हूँ, y की वैल्यू माइनस टेन लेनी पड़ेगी, प्लस यहाँ पर भी अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आएगा 26.5 point five into minus ten upon hundred. बोलिए क्लियर है? तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 25.5, 25 नहीं, sixteen point five, sixteen point five minus ये कितना आएगा, तो देखिए यहाँ ये मल्टीप्लिकेशन में डेसिमल और जीरो मल्टीप्लाई होकर खत्म हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा two sixty five upon hundred, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट सिक्स फाइव। यहाँ पर मुझे इसमें से माइनस करना पड़ेगा। बोलिए क्लियर है, बात समझ में? तो आपका आंसर कितना आएगा, आपका आंसर आएगा 13.85, यही आपका सही आंसर होगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। काफ़ी अच्छे से परसेंटेज के चैप्टर में मैंने इसे डिस्कस किया हुआ था, इस फॉर्मूले को भी। साथ ही मैंने इस फॉर्मूले का यूज़ कैसे सक्सेसिव मल्टीप्लिकेशन में और डिस्काउंट में भी लगाना है, जहाँ पर सक्सेसिव डिस्काउंट की बात हो रही है वहाँ पर भी हम इस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, एक विलयन में अम्ल और जल का अनुपात चार अनुपात पाँच है। यदि 20 प्रतिशत घोल को पानी से बदल दिया जाए तो नए घोल में अम्ल और पानी का अनुपात क्या होगा? अगेन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। आपसे क्या बोला है कि एक मिक्सचर है, विलयन का मतलब मिक्सचर होता है, तो एक मिक्सचर में एसिड और वाटर का जो रेशियो है वो फोर रेशियो थ्री है, फोर रेशियो फाइव है, ठीक है, ये रेशियो है फोर रेशियो फाइव। इसमें से बीस परसेंट को या बीस परसेंट घोल को आपने पानी से बदल दिया। अब देखिए आपको नहीं पता कि यहाँ पर ये मिक्सचर कितना था। यहाँ पर आप टोटल पार्ट्स की बात करेंगे तो टोटल पार्ट्स नाइन होते हैं। बात समझ में आई? तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं इसे कुछ ऐसा बना लेता हूँ कि जिसका बीस परसेंट निकालना आसान हो। सपोज अगर मैं इसको दस से मल्टीप्लाई कर दूँ, दस से, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा। यानी यहाँ पर मैं इसको बोल सकता हूँ कि ये फोर्टी हो जाएगा और ये फिफ्टी हो जाएगा। और इसमें से जब मैं बीस परसेंट निकालूंगा तो कितना निकालूंगा, नब्बे का बीस परसेंट यानी अट्ठारह निकाल दूंगा। ठीक है, माइनस करने के बाद क्या बचेगा, सेवेंटी टू। अब इस सेवेंटी टू में भी रेशियो क्या होगा, रेशियो तो फोर रेशियो फाइव का ही रहेगा। ठीक है, यहाँ तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, इस सेवेंटी टू पे फोर रेशियो फाइव में अगर तोड़ूंगा तो ये टोटल होता है नाइन। नौ अगर सेवेंटी टू के बराबर तो एक की वैल्यू आठ के बराबर होगी, तो फोर की वैल्यू एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट फाइव ज़ा फोर्टी। ये आ गया आपका सेवेंटी टू का ब्रेकडाउन। इसमें एसिड कितना है, वाटर कितना है, आपको इसमें पानी भी मिलाना है। तो बत्तीस रेशियो चालीस में आपको अट्ठारह लीटर पानी और जोड़ना पड़ेगा क्योंकि पानी में पानी मिलेगा, तो ये हो जाएगा थर्टी टू रेशियो फिफ्टी एट का। बोलिए बात समझ में आई? दो से काट लीजिएगा, ये कितना हो जाएगा सोलह और ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, और यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा, यानी option A will be the right answer. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आप इस नब्बे को नौ सौ भी बना सकते थे, आप जो चाहे बना सकते थे, पर बीस परसेंट उस हिसाब से फिर माइनस करते। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, ए बी का एक सौ पचास परसेंट है और बी सी का चालीस परसेंट है। यदि A plus B plus C बीस है तो two A plus three C minus four A का मान बराबर है या मान ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ये पकड़ना है कि शुरुआत कहाँ से करनी है। आपको बोला है ए बी का वन फिफ्टी परसेंट है और बी सी का चालीस परसेंट है, यानी ए बी सी में सबसे पहले सी को पकड़ेंगे। अगर सी सौ होता, जस्ट मान लेते हैं कि अगर सी से सौ होता तो बी जो है वो सी का चालीस परसेंट है, यानी सौ का चालीस परसेंट तो चालीस होगा, और ए कितना है वो बी का डेढ़ सौ परसेंट है, इसका डेढ़ सौ परसेंट कितना होगा तो ये हो जाएगा साठ। तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, ए बी सी का रेशियो निकाल सकता हूँ। रेशियो कितना आएगा तो ये आएगा तीन दो पाँच। बोलो क्लियर है। अब यहाँ पर अगर मैं इस कंडीशन के हिसाब से देखूं कि A plus B plus C बीस है तो मैं बोल सकता हूं कि three x plus two x plus five x equals to twenty है, तो ये कुल मिलाकर कितना हो गया ten x equals to twenty हो गया, यानी एक्स की वैल्यू कितनी हो गई दो। और जैसे ही एक्स की वैल्यू दो पता चली तो तीन दूनी छः, चार दूनी आठ और पाँच दूनी दस, ये संख्या मुझे मिल गई। बोले क्लियर है? सॉरी दो दूनी चार होगा, ठीक है, ये दो दूनी चार हो जाएगा। तो ये संख्या मुझे मिल गई कि ए एक्चुअल में कितना है, बी एक्चुअल में कितना है और सी एक्चुअल में कितना है। अब बस मुझे यहाँ पर पुट कर देना है टू बी, तो बी की वैल्यू कितनी है फोर, तो टू इंटू फोर एट हो जाएगा, plus three C, three C का मतलब थर्टी, Minus four A, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो यहाँ कितना बचेगा, छः छः आठ चौदह, आंसर होगा फोर्टीन, यानी option D will be the right answer. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, एग्जाम में आपको इस टाइप के क्वेश्चन देखने मिल सकते हैं। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। एक राशि को ए बी सी डी के बीच क्रमशः पाँच अनुपात सात अनुपात ग्यारह अनुपात पंद्रह के अनुपात में वितरित किया जाता है। यदि सी को बी से दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये अधिक मिलते हैं तो बी और डी के शेयर के बीच का अंतर बताएं। तो देखिए बी और सी का आपको अंतर दिया हुआ है, सी को बी से ज़्यादा मिलता है, यानी एक तरीके से इनका अंतर दिया हुआ है। सबसे पहले रेशियो में अंतर कितना है, तो आप बोलेंगे रेशियो में चार का अंतर है, और ये कितने रुपए के बराबर है, तो मैं बोलूँगा दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये के बराबर है। आपसे पूछा है बी और डी का अंतर, तो देखिए बी और डी में अंतर कितने का है, तो आप बोलेंगे सर आठ का अंतर है। अब देखिए चार की वैल्यू अगर इतनी है तो आठ की कितनी होगी, जस्ट इसकी डबल होगी कि नहीं होगी, बोलिए क्लियर है। तो ये कितना हो जाएगा जीरो सिक्स नाइन फोर, तो ये हो जाएगा four thousand nine hundred and sixty, यानी option C will be the right answer. Again very simple question. चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। चीनी की दर में 20 प्रतिशत की कमी से सुधीर को 960 रुपए में 6 किलो अधिक 6 किलोग्राम अधिक चीनी प्राप्त करने में मदद मिलती है। प्रति किलो चीनी की घटी हुई दर क्या है? अगेन बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, परसेंटेज में मैंने इस टाइप के क्वेश्चंस आपको बिल्कुल लिए हैं और ये एग्जाम का ही क्वेश्चन है सीजीएल का। चलिए यहाँ पर आपसे क्या बोला है, आपको एक चीज़ पता होना चाहिए, rate into quantity equal to expenditure होता है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर एक्सपेंडिचर आपका 960 दिया हुआ है, खर्चा आपका 960 दिया हुआ है। अगर मैं रेट 20% से कम करता हूँ, रेट मैं 20% से कम करता हूँ, यानी अगर मैं वन बाय फाइव से कम करता हूँ तो क्वांटिटी को मुझे वन बाय फोर से बढ़ाना पड़ेगा। ये बात आपको समझ में आती है? मैंने बोला अगर वन बाय फाइव से कम करूँगा यानी पाँच में एक कम कर दूंगा तो चार हो जाएगा, तो बढ़ाने के लिए एक बटे चार से बढ़ाना पड़ेगा। तो परसेंटेज वाइज अगर मैं देखूँ तो बीस परसेंट से कम कर रहा हूँ तो क्वांटिटी को पच्चीस परसेंट से बढ़ाना पड़ेगा या वन बाय फोर से बढ़ाना पड़ेगा। तो देखिए अगर मैं बोल रहा हूँ वन बाय फोर से बढ़ाने पर छः किलो बढ़ता है, यानी क्वांटिटी का वन बाय फोर छः किलो के बराबर है, तो जो शुरुआती क्वांटिटी थी वो कितनी थी, छः चौका चौबीस किलो रही होगी। बोलिए क्लियर है। जो नई क्वांटिटी है वो कितने की है, तो नई क्वांटिटी होगी तीस किलो। कितनी होगी, तीस किलो। बात समझ में, क्योंकि छः किलो अब आप ज़्यादा लेने लगे ना, पहले आप ले रहे थे चौबीस, अब आप ले रहे हैं छः किलो ज़्यादा, यानी आप कितनी ले रहे हैं, तीस किलो ले रहे हैं। अब आपको पता है कि यहाँ पर तीस किलो कितने में आ रहा है, नौ सौ साठ रुपये में आ रहा है। भाई आपको क्वांटिटी पता चल गई, ये कितने की है, तीस किलो की है। तो अब आप डिवाइड कर देंगे तो आपको रेट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर पुरानी वाली क्वांटिटी रखेंगे तो पुराना वाला रेट मिलेगा, नई वाली क्वांटिटी रखेंगे तो नया वाला रेट मिलेगा। आपसे क्या पूछा है, घटी हुई कीमत। घटी हुई कीमत यानी नई वाली कीमत पूछा है, तो नया वाला क्वांटिटी रखना पड़ेगा। तीस से डिवाइड कर देंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये हो जाएगा थर्टी टू।
तो नया रेट कितना है? थर्टी टू रुपीज़ पर के जी। बात समझ में आई? यानी option A will be the right answer. Percentage के वीडियोस देखिएगा, वहां पर ये मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। ए बी की तुलना में व्यवसाय में पचहत्तर हजार रुपये अधिक लगाता है, लेकिन बी ने अपनी पूंजी चार महीने के लिए निवेश की है, जबकि ए ने अपनी पूंजी आठ महीने के लिए निवेश की है। यदि ए का हिस्सा पच्चीस हजार के कुल लाभ में से बी से पंद्रह हजार रुपये अधिक है, तो बी द्वारा योगदान दिया गया शेष ज्ञात करें। यानी बेसिकली आपको ये बताना है कि बी ने कितना योगदान दिया। अब ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन यहाँ पर बन गया है। क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा। आपने बोला है, तो क्वेश्चन में उसने बोला है कि ए बी की तुलना में व्यवसाय में पचहत्तर हजार रुपये अधिक लगाता है। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। यानी ए और बी ने इन्वेस्टमेंट किया, अगर इसने एक्स किया तो इसने x plus seventy five thousand किया। ठीक है, आगे क्या बोला है, लेकिन बी ने कंपनी में या जो भी उसने इन्वेस्टमेंट किया वो चार महीने के लिए किया, यानी इसका इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम चार रहेगा और इसका इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम आठ रहेगा। ए ने अपनी पूंजी आठ महीने के लिए निवेश की थी ना। यदि ए का हिस्सा पच्चीस हजार के कुल लाभ में से बी से पंद्रह हजार अधिक है, तो यहाँ पर मुझे क्या पता चल रहा है, मुझे ये पता चल रहा है कि ए का जो प्रॉफिट है, ए का जो टोटल प्रॉफिट है वो बी से कितना अधिक है, वो बी से पंद्रह हजार रुपये अधिक है। और टोटल प्रॉफिट हुआ कितना, तो मैं बोलूँगा पच्चीस हजार का। मुझे एक बात बताइए, अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ कि दो लोगों का जो टोटल प्रॉफिट है वो इतना है और दो लोगों का अंतर जो है वो इतना है, यानी एक तरीके से ए प्लस बी का जो प्रॉफिट है टोटल वो कितना है पच्चीस हजार, पर इन दोनों का जो अंतर है वो कितना है, ए माइनस बी का ये है पंद्रह हजार। तो क्या आप मुझे ए का प्रॉफिट और बी का प्रॉफिट बता सकते हैं? बहुत इजीली बता सकते हैं। दोनों को ऐड करके हाफ कर दीजिएगा तो ए का प्रॉफिट निकल जाएगा, दोनों को जोड़ूंगा तो कितना आएगा चालीस बीस, तो यहाँ पर ए का प्रॉफिट हो जाएगा बीस हजार। ए का प्रॉफिट कितना हो जाएगा बीस हजार और बी का प्रॉफिट कितना हो जाएगा पाँच हजार। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई, पाँच हजार। तो यहाँ से ए और बी के जो प्रॉफिट का रेशियो निकलेगा वो कितना निकलेगा, यहाँ से निकालेंगे तो वो निकलना चाहिए आपका फोर रेशियो वन का। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए जो प्रॉफिट का रेशियो है वही रेशियो इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम और इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम का भी होना चाहिए, यानी जो रेशियो इनका है वही रेशियो फोर रेशियो वन होना चाहिए। तो एक तरीके से मेरे पास अब एक इक्वेशन बन गई है कि eight into x plus seventy five thousand upon x into four equals to ये रेशियो होना चाहिए फोर रेशियो वन का। तो अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू निकाल लूँ तो मुझे b का इन्वेस्टमेंट पता चल जाएगा, और अगर b का पता चल गया तो पचहत्तर हज़ार रुपये जोड़ दूंगा तो a का इन्वेस्टमेंट पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, कुछ भी नहीं, बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, काम हो जाएगा। यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा eight x Plus seventy five thousand into eight, तो सेवेंटी फाइव इंटू एट कर लेता हूँ, ये कितना हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड हो जाता है और थाउजेंड और लगा दीजिएगा, यानी ये हो गया six lakh equals to sixteen x. Eight x को वहाँ माइनस कर लीजिएगा तो ये हो जाएगा एट एक्स, तो कुल मिलाकर six lakh divided by eight equals to x आ जाएगा। तो यहाँ से मुझे क्या पता चल जाएगा, यहाँ से मुझे पता चल जाएगा कि आपका x की वैल्यू कितनी होगी, तो आपके x की वैल्यू होगी सेवेंटी फाइव थाउजेंड। बोलिए क्लियर है? जैसे ही x की वैल्यू सेवेंटी फाइव थाउजेंड आई यानी b का इन्वेस्टमेंट आ गया, तो a का कितना होगा, a का होगा इसमें सेवेंटी फाइव थाउजेंड और ज़्यादा। फिलहाल क्वेश्चन में उसने b से पूछा हुआ है तो option B will be the right answer. अगर वो a का पूछता तो मैं इसमें पचहत्तर हज़ार और जोड़ता और तब मैं आंसर C बताता, पर फिलहाल b का पूछा है तो option B will be the right answer. I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो पार्टनरशिप के वीडियोस डले हुए हैं क्रेजी Gk_Tricks के प्लेटफॉर्म पर, आप प्लेलिस्ट में जाके उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। ये सारे क्वेश्चंस आपको बहुत ईजिली बनने लगेंगे। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से क्रमशः सैंतीस परसेंट और तीस परसेंट कम है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, तीसरी संख्या को पकड़ लीजिए। तीसरी संख्या अगर सौ है, जस्ट मान लेता हूँ अगर ये सौ है तो दो संख्याएं जो हैं वो क्रमशः कितना कितना कम है, एक तो सैंतीस परसेंट कम है, यानी इस पे अगर मैं सैंतीस परसेंट घटाऊंगा तो सौ लेने का फायदा ही क्या है कि सौ का सैंतीस परसेंट सैंतीस ही होगा, माइनस करूंगा तो कितना आएगा, तो ये आएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है। और फिर तीस परसेंट कम है यानी ये कितना है, ये सेवेंटी आ जाएगा। बोलिए क्लियर है? तो आपके पास ये आ गया पहली संख्या और ये आ गई दूसरी संख्या। क्वेश्चन में क्या पूछा है, दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है। सबसे पहले ये देखिए कितनी अधिक है, तो आप बोलेंगे सात अधिक है। किससे, सिक्सटी थ्री से। परसेंटेज कितना निकलेगा, seven upon sixty three into hundred, ये कितना आ जाएगा, नाइन से कट जाएगा तो ये हंड्रेड अपॉन नाइन। बोलिए क्लियर है? Option B will be the right answer. अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, तीन नंबर हैं, यदि पहले से दूसरी संख्या का अनुपात दो अनुपात सात है और दूसरी का तीसरी संख्या का अनुपात पाँच अनुपात आठ है, तो पहली का तीसरी संख्या का अनुपात क्या होगा? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन नहीं हो गया ये। ए रेशियो बी आपको टू रेशियो सेवन दिया हुआ है, बी रेशियो सी आपको फाइव रेशियो एट दिया हुआ है। आपसे क्या पूछा है, पहली और तीसरी संख्या का अनुपात, तो ये हो जाएगा टेन और ये हो जाएगा सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। बोलिए क्लियर है? तो ये हो जाएगा टेन रेशियो फिफ्टी सिक्स, दो से काट लीजिएगा तो ये हो जाएगा पाँच अनुपात अट्ठाईस, यानी option C will be the right answer. Again बहुत ही सिंपल क्वेश्चन हो गया, बस यहाँ पर थोड़ा सा शब्दों को चेंज किया गया था। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको देखने मिल सकते हैं जहाँ पर थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज की गई हो, बट बेसिकली क्वेश्चन बहुत सिंपल होगा। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है देखिए, एक निर्वाचित क्षेत्र में मतदाताओं की कुल संख्या का 55% पुरुष हैं, शेष महिलाएं हैं। यानी एक तरीके से मैं बोल सकता हूं कि 55% अगर मेल हैं तो बचे हुए 45% फीमेल होंगी, तो ये मेल है और ये फीमेल है। यदि 40% पुरुष निरक्षर हैं यानी अनपढ़ हैं एक तरीके से, तो पुरुषों का 40% यानी 55% का फिर 40% निकालूंगा, तो 55 का 40% कितना होगा, तो ये हो जाएगा 22। तो इनमें से 22, अगर मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि टोटल 100 लोग हैं जिसमें से 55 पुरुष हैं, 45 महिलाएं हैं, तो 55 में से भी 22 जो हैं वो अनपढ़ हैं, तो पढ़े लिखे कितने होंगे, 33 होंगे। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई, ये पढ़े लिखे हैं। अब बात करते हैं महिलाओं की, 40% महिलाएं साक्षर हैं। अब यहाँ पर 45 का जो 40% है वो साक्षर है, 45 का 40% कितना होगा, तो ये होगा 18। ये 18 पढ़ी लिखी हैं, तो निरक्षर कितनी होंगी, तो निरक्षर में माइनस कर देंगे, कितना आएगा, तो ये आ जाएगा 27, यानी 27 अनपढ़ हैं। तो अब देख लीजिए आप यहाँ पर कि पुरुषों में 22 अनपढ़ है, महिलाओं में 27 अनपढ़ है। पुरुषों में 33 पढ़े लिखे हैं और महिलाओं में 18 पढ़े लिखे हैं। सवाल क्या पूछा गया है, अब उस पर आते हैं। तो निरक्षर पुरुषों की तुलना में निरक्षर महिलाओं की संख्या कितने प्रतिशत अधिक है? फिलहाल निरक्षर पुरुष कितने हैं, 22। निरक्षर महिलाएं कितनी हैं, 27। आपसे क्या पूछा है, पुरुषों की तुलना में निरक्षर महिलाओं की संख्या कितने प्रतिशत अधिक है? तो सबसे पहले देखिए महिलाएं कितनी अधिक हैं, निरक्षर मतलब अनपढ़, कितनी अनपढ़ महिलाएं अधिक है, तो आप बोलेंगे 5। कितनी, 5। कितने में से, 22 में से। 22 से ही तो कंपेयर करूंगा तो परसेंटेज कैसे निकालूंगा, पाँच बटा बाईस गुणित सौ। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई। दो से काट लीजिएगा इसको, ये हो जाएगा पचास बटे ग्यारह। यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी अपॉन इलेवन। और थोड़ा सा काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो आप 22 से काट लीजिएगा, फिर 22 से ये आ जाएगा, लगभग 22.7 के आसपास आपका आंसर आ जाएगा और यही हमारा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, 4 वर्ष पूर्व ए और बी की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था। 8 वर्ष बाद ए और बी की आयु का अनुपात ग्यारह अनुपात तेरह होगा, उनकी वर्तमान आयु का अनुपात क्या है? देखिए 4 साल पहले ये कितना था, चार पाँच का था। 8 साल बाद यानी आज से 8 साल बाद ये अनुपात कितना होगा, ग्यारह अनुपात तेरह होगा। मैंने जब भी आपको एजेस के क्वेश्चन कराए हमेशा एक बात पर जोर दिया है कि आयु का अंतर कभी नहीं बदलेगा। तो यहाँ पर यही चीज़ हमें रेशियो में भी सेम करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पर अंतर 1 है और यहाँ पर अंतर 2 है, तो मैं इस अंतर को भी 2 करने के लिए 2 से मल्टीप्लाई करूंगा। तो 2 से मल्टीप्लाई करने पर यह हो जाएगा 8 और ये हो जाएगा 10। यानी एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि 4 साल पहले रेशियो था 8 10 का, अब हो गया है या आठ साल बाद होगा ग्यारह तेरह का। कितने साल का अंतर है? तो आप बोलेंगे आठ और चार बारह साल का अंतर है। कितने साल का? बारह साल का। और अनुपात में कितने का अंतर दिख रहा है आपको? तो आठ से ग्यारह यानी तीन का। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि तीन हिस्सों की वैल्यू बारह के बराबर, यानी एक हिस्से की वैल्यू चार साल के बराबर। तो अब आपको अगर आगे पीछे जाना है तो जब जब आप चार साल आगे पीछे जाएंगे तो रेशियो में आगे जाएंगे तो एक बढ़ाते जाइएगा और पीछे जाएंगे तो एक कम करते जाइएगा। ये चार साल पहले की बात है, मुझे आज की बात निकालनी है। यहाँ से अगर मुझे चार साल आगे आना है तो एक तरीका तो ये कि एक की वैल्यू आ गई है तो मैं आठ और दस की वैल्यू निकालूं, उसके बाद अभी की एग्जैक्ट एज निकालूं, फिर रेशियो निकालूं। दूसरा तरीका कि जब मुझे पता है कि चार साल आगे जाने पर अनुपात में एक बढ़ जाएगा तो मैं सीधा चार साल आगे जाता हूँ और आठ में एक जोड़कर नौ कर देता हूँ और दस में एक जोड़कर ग्यारह कर देता हूँ, यानी रेशियो हो जाएगा nine ratio eleven. Option B will be the right answer, क्योंकि क्वेश्चन में रेशियो ही तो पूछा हुआ था, तो रेशियो पर ही कैलकुलेशन करना ज़्यादा ईजी पड़ेगा। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, एक्स का मान क्या है यदि 480 का 25 परसेंट प्लस 500 का 30 परसेंट प्लस 90 का एक्स परसेंट बराबर 900 के 35 परसेंट है तो। तो बेसिकली आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल है, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है एक प्रकार से। सबसे पहले आपको 480 का 25 परसेंट निकाल लेने का है, वो कितना आएगा, 25 परसेंट का मतलब एक बटा चार कर लीजिएगा, ये सीधा 120 आ जाएगा। प्लस यहाँ पर 30 परसेंट निकालना है तो ये कितना आ जाएगा, 150 आ जाएगा। प्लस 90 का एक्स परसेंट यानी एक्स बटा सौ, ठीक है, अब एक्स की वैल्यू नहीं पता ना, बराबर 900 का 35 परसेंट कितना होगा, तो 900 का 35 परसेंट निकालने पर 315 आएगा। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। अब ये जो 270 यहाँ है इसको उधर ले जाके माइनस कर लेते हैं, तो ये 270 माइनस करने के बाद कितना बचेगा, 45 बचेगा, 45 बचेगा। और ये 90 इंटू एक्स अपॉन हंड्रेड की वैल्यू 45 है, तो आप इजीली बता सकते हैं कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दीजिएगा, 9 का टेबल पढ़िएगा, ये कितनी बार में जाएगा, 5 बार में, और 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो एक्स की वैल्यू 50 आ जाएगी, यानी option B will be the right answer. Again बहुत ही सिंपल सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, 50 सेंटीमीटर परिमाप वाले एक आयत की भुजाओं का अनुपात एक अनुपात चार है। एक आयत है, रेक्टेंगल है, ये एक अनुपात चार में है, तो इसको मैं वन एक्स और इसको फोर एक्स बोल दूँ, तो इसके सामने वाला भी फोर एक्स होगा और इसके सामने वाला भी वन एक्स होगा, तो टोटल जो पेरीमीटर निकलेगा, परिमाप निकलेगा, वो कितना निकलेगा, वो निकलेगा टेन एक्स का। इसकी वैल्यू आपको 50 सेंटीमीटर दी हुई है, तो एक्स की वैल्यू 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। बोलिए क्लियर है। तो यहाँ पर मुझे ये पता चल गया कि ये वन एक्स यानी फाइव सेंटीमीटर होगा, फोर एक्स यानी ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, तो ये भी ट्वेंटी होगा और ये भी फाइव होगा। ठीक है, आगे क्या बोला है, एक वर्ग का परिमाप क्या होगा जिसका क्षेत्रफल आयत के क्षेत्रफल के समान हो। अब इसका एरिया कितना होगा, तो एरिया का फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू विड्थ। ये कितना आएगा, बीस इंटू पाँच, यानी ये हो जाएगा सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। एक वर्ग यानी एक स्क्वायर जिसका एरिया इतना हो, हंड्रेड हो, तो वो कितनी, उसकी साइड्स कितने की होंगी, तो ये है टेन टेन का होगा। बोलिए क्लियर है। तो सारी भुजाएं दस दस की होंगी क्योंकि ये एक स्क्वायर है। तो यहाँ पर परिमाप कितना आएगा, तो दस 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 सबको जोड़ेंगे तो परिमाप आएगा चालीस का, यानी option B will be the right answer. देखिए बिल्कुल ऐसा मत सोचिएगा कि यार ये एडवांस का क्वेश्चन कहाँ से आ गया, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, रेशियो प्रोपोर्शन पर ज़्यादा बेस्ड है, बस आपका एक छोटा सा फॉर्मूला ही तो यूज हो रहा है, length into width equals to area होता है। तो ये एक बहुत बेसिक सा कंसेप्ट है और ये क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, रेणु अपनी आय का 68% खर्च करती है, जब उसकी आय में 40% की वृद्धि होती है तो वो अपने व्यय में 30% की वृद्धि करती है, उसकी बचत में वृद्धि हुई है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले ये समझना है कि अगर वो अपने खर्चे का सिक्स, वो अपना जो भी इनकम थी उसकी, उसका 68% खर्चा कर दे रही है, यानी अगर मैं बोलूँ कि 100 कमा रही थी तो उसमें से 68 उसने खर्चा कर दिए, तो बचाए कितने, 32 रुपीज़ बचाए। ठीक है, अब उसकी आय में 40% की वृद्धि हो गई, यानी आय जो पहले 100 थी अब 140 हो गई है। क्लियर, यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और वह अपने व्यय में 30% की वृद्धि करती है, पर ध्यान रखिएगा किसका 30%, 68 का 30% बढ़ाएगी। 68 का 30% बढ़ाने पर उसको कितना मिलेगा, तो ये आ जाएगा 30% बढ़कर 88.4। बोलिए क्लियर है। माइनस करूंगा तो कितना मिलेगा, 140 में से माइनस करने पर मुझे मिलेगा 51.6, यानी अब उसकी सेविंग कितनी है 51.6 की, पहले कितनी की थी 32 की, कितने परसेंट बढ़ी, तो सबसे पहले तो ये निकालेंगे कि कितनी बढ़ी, तो आप बोलेंगे 19.6 बढ़ी, कितने में से, 32 में से, तो 19.6 डिवाइडेड बाय 32 इंटू 100, इसे हम कैलकुलेट कर लेंगे और हमें मिल जाएगा हमारा आंसर। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई आपको। चलिए मैं इसको आपको डिवाइड करके भी बता देता हूँ। तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा 61.25%, यानी option D will be the right answer. थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो सकता है, आपको लग सकता है, बट बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। एबीसी स्वतंत्र रूप से अपने कार्य को क्रमशः 4, 6, 12 दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर पाएंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन नहीं हो गया। ए बी सी आपको पता है ये 4 दिन में करता है, ये 6 दिन में करता है, ये 12 दिन में करता है। एलसीएम ले लीजिएगा, कितना आएगा 12। तो ए का एक दिन का काम 3 हो जाएगा, बी का एक दिन का काम 2 हो जाएगा और सी का एक दिन का काम 1 हो जाएगा। तो कुल मिलाकर सब लोग कितना काम करेंगे एक दिन में, एक दिन में कर देंगे ये 6 काम।
तीनों मिलकर एक दिन में छह काम करते हैं और काम कितना करना है? बारह। तो कितने दिन लेंगे? दो दिन। Option B will be the right answer. Time का फॉर्मूला क्या होता है? टाइम का फॉर्मूला होता है वर्क अपॉन इफिशियंसी, क्षमता। तो यहाँ पर काम तो बारह था और एक दिन का काम कितना था? सिक्स था। तो ये आ जाएगा टू डेज। बोलिए क्लियर है? बात समझ में आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। एक सर्वेक्षण में पाया गया कि एक संगत में 55% मतदाता पुरुष हैं और शेष महिलाएं हैं। यानी फिर वही बात कि 100 अगर लोग थे तो उसमें 55 पुरुष हैं और 45 महिलाएं होंगी। 40% पुरुष मतदाता साक्षर हैं। 40%, 55 का 40% कितना होगा? 55 का 40% होगा 22। तो ये 22 लोग जो हैं ये साक्षर है, तो बचे 33 लोग असाक्षर होंगे। और 33 से ही एक बटा तीन प्रतिशत महिला मतदाता निरक्षर हैं। यानी एक तरीके से मैं बोलूं कि इसका एक तिहाई, इसका वन थर्ड यानी पंद्रह, पंद्रह अनपढ़ हैं, निरक्षर हैं। तो बचे कितने? तो 30 लोग बचे जो कि पढ़े लिखे हैं। तो अब देखिए यहाँ पर पढ़े लिखे कितने हैं, तो आपसे आगे पूछा है कितने प्रतिशत मतदाता साक्षर हैं। तो 40% जो थे वो साक्षर थे, यानी ये 22 लोग साक्षर थे और ये 30 लोग साक्षर थे, ये भी अनपढ़ थे, ये भी अनपढ़ थे। तो कुल मिलाकर अगर मैं आपसे पूछूं कि कितने लोग साक्षर थे, तो आप इन दोनों को जोड़कर बोलोगे 52 लोग। 100 में से 52 लोग यानी परसेंटेज पर भी 52 ही आएगा। Option A will be the right answer. Again बहुत सिंपल क्वेश्चन परसेंटेज का। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रॉफिट एंड लॉस, बढ़िया क्वेश्चन। एक दुकानदार 15 किलो धान उनतीस रुपये प्रति किलोग्राम और 25 किलो धान 20 रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से खरीदता है। वह दोनों प्रकार के धानों के मिश्रण को सत्ताईस रुपये प्रति किलोग्राम के भाव से बेचता है। पूरी प्रक्रिया में उसका लाभ बताओ। सिंपल क्वेश्चन अगेन बहुत ही ज्यादा। एक दुकानदार 15 किलो उनतीस रुपए के भाव से खरीदेगा, तो 15 इंटू उनतीस, बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। फिर 25 किलो 20 रुपए के भाव से खरीदेगा, 25 इंटू बीस, क्लियर। तो यहाँ पर उसकी इन्वेस्टमेंट कितनी हो गई, उसने कितना पैसा लगा दिया। तो देखिए 15 इंटू उनतीस करने पर कितना मिलेगा, ये मिलेगा 435, ठीक है, और ये कितना मिलेगा 500। तो एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि उसने टोटल कितना लगा दिया, नाइन थर्टी फाइव रुपीज़ उसने लगा दिए। और टोटल उसके पास अब गेहूं कितना किलो है, तो आप बोलोगे यहाँ से 40 किलो उसके पास गेहूं है। अब वो बोल रहा है कि इस 40 के मिश्रण को वो 27 के भाव से बेच दे रहा है, इस 40 के मिश्रण को वो 27 के भाव से बेच रहा है, उसको कितना पैसा मिलेगा, तो 40 इंटू सत्ताईस कितना आएगा, ये आएगा 1080। इतना पैसा उसे मिला। देखिए इतने पैसे उसने लगाए थे, इतने में बेच दिया, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि उसका प्रॉफिट कितना हुआ होगा? माइनस करने पर आपको मिलेगा 145। इन दोनों को, ये सेलिंग प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है, एसपी है और सीपी है, माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा 145। ये उसका प्रॉफिट होगा, यानी option D will be the right answer. Again बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था कि नहीं? तो बस आपको इतने ही सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस आपको बात को समझना है कि क्वेश्चन बोलना क्या चाह रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, एक कक्षा में 60% विद्यार्थी लड़कियां हैं और शेष लड़के हैं, यानी एक तरीके से मैं बोल सकता हूं अगर 100 विद्यार्थी हैं तो इनमें से 60 गर्ल्स हैं और बचे 40 बॉयज़ हैं। ठीक है, 45% लड़कियां एक परीक्षा में उत्तीर्ण होती हैं। देखिए 60 का 45, ये गर्ल्स थी ये बॉयज़ थी, 60 का 45%, 60 का 45%, यहाँ पर ये लड़कियां वो हैं जो इस एग्जाम में पास हो गई थी। तो यहाँ पर मुझे कैसे पता चलेगा, तो मल्टीप्लाई करने पर ये आएगा 27। अब मुझे बताइए 60 में से अगर 27 यहाँ पर पास हो गई हैं, ये पास वाले हैं, तो फेल कितने हुए होंगे, तो मैं बोल सकता हूँ 33 फेल हो गए होंगे। क्लियर है। इसी प्रकार बोला है 40% लड़के अनुत्तीर्ण हुए, ये जो 40 है इसका 40% यानी 16, ये जो है ये फेल हुए हैं, तो पास कितने हुए होंगे, तो बचे 24 लोग पास हुए होंगे, तो ये भी पास आए, तो ये दोनों पास वाले हैं और ये दोनों फेल वाले हैं। क्वेश्चन में आगे क्या बोला है, यदि अनुत्तीर्ण होने वाली लड़कियों की संख्या 66 है, यानी एक तरीके से जो फेल हुई हैं उनकी संख्या 66 है। अब देखिए लड़कियों में फेल कितनी हुई है, तो लड़कियों में फेल हुई है 33। अगर ये 33 ना होकर 66 होता तो एक तरीके से मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर एक की वैल्यू यानी 33 की वैल्यू 66 है तो एक की वैल्यू 2 है। यहाँ पर मैंने 100 लिया था क्योंकि 100 पर कैलकुलेशन ईजी है, पर मैंने ये नहीं बोला था कि यार क्वेश्चन में ये भी ये कहीं नहीं लिखा है कि एक्चुअल स्टूडेंट 100 हैं। यहाँ तो मैंने ऐसा माना था कि 100 होते तो इसमें से 60 लड़कियाँ होती और 40 लड़के होते। तो मुझे यहाँ से एक चीज़ पता चली कि जो मेरा 100 है वो एक्चुअली 100 है ही नहीं। अगर एक की वैल्यू 2 है तो 100 की वैल्यू 200 होगी, यानी क्लास में एक्चुअली 200 बच्चे थे, तो 60 की जगह ये 120 होंगे, यानी लड़कियां 120 थी, लड़के कितने होंगे, 40 की जगह 80 होंगे। तो इसी प्रकार वो आपसे पूछ रहा है तो परीक्षा में उत्तीर्ण करने वाले लड़कों की संख्या। अब देखिए पास हुए लड़के कितने हैं, 24 हैं। जैसा कि मैंने बोला एक की वैल्यू 2 है तो 24 की वैल्यू 48 होगी, यानी एक्चुअल में पास कितने हुए 48, यानी option B will be the right answer. बोलिए बात समझ में, सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन है एक आदमी ने चौबीस सौ रुपये का निवेश किया पाँच प्रतिशत साधारण ब्याज पर और पाँच हज़ार चार सौ रुपये नौ परसेंट पर, पर छः साल बाद उसे अपने निवेश का कितना राशि मिलेगा। यानी यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, आपको देखना है कि चौबीस सौ रुपये का पाँच परसेंट के हिसाब से छः साल का, तो मैं बोल सकता हूँ कि कुल मिलाकर तीस परसेंट मिलेगा। भाई हर साल पाँच परसेंट मिलेगा छः साल तक, तो छः पंजे तीस परसेंट, यानी चौबीस सौ का तीस परसेंट तो इसे ब्याज मिलेगा। ठीक है, तीस परसेंट इसे ब्याज मिलेगा, तो मिश्रधन कितना होगा, एक सौ तीस परसेंट होगा। इसी प्रकार पाँच हज़ार चार सौ रुपये का अगर मैं छः साल के लिए देखूँ नौ परसेंट के हिसाब से, नौ छक्के फिफ्टी फोर परसेंट होता है, ये तो ब्याज हो जाएगा। मिश्रधन कितना होगा, तो वन फिफ्टी फोर परसेंट। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई। इसे मल्टीप्लाई करेंगे, इसे मल्टीप्लाई करेंगे, सॉल्व करेंगे, सही आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, इतना कैलकुलेशन आप कर सकते हैं इजीली। चलिए आइए हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा हुआ है। एक बैग में एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये वर्गमूल के सिक्के चार अनुपात पाँच अनुपात आठ के अनुपात में है। यदि इन सिक्कों की कुल मूल्य फोर थर्टी टू रुपीज़ है तो दो रुपये के सिक्कों की संख्या क्या है? देखिए, आपके पास एक बैग में एक रुपये, दो रुपये और पाँच रुपये इतने रुपए के सिक्के हैं, यानी इतने टाइप के सिक्के हैं। इनकी संख्या का अनुपात दिया है चार अनुपात पाँच अनुपात आठ। हमें पता है संख्या अनुपात जो है वो एग्जैक्ट नंबर्स नहीं होते, तो यहाँ पर मैं ऐसे मान लेता हूँ कि अगर ऐसे फोर एक्स सिक्के होंगे तो ऐसे फाइव एक्स सिक्के होंगे तो ऐसे एट एक्स सिक्के होंगे। अब आप खुद सोचिए, एक रुपए के चार सिक्के तो टोटल रुपए कितने बनेंगे? चार ही तो बनेंगे, तो फोर एक्स रुपीज़ हो गया, ठीक है। दो रुपए के पाँच सिक्के तो दस रुपए बनेंगे, तो ये टेन एक्स रुपीज़ हो गया। पाँच रुपए के आठ सिक्के तो चालीस रुपए बनेंगे, तो ये फोर्टी एक्स हो गया, ठीक है। यहाँ पर अगर इनका टोटल करता हूँ तो ये कितना आना चाहिए? ये फोर थर्टी टू आना चाहिए। बात समझ में आई आपको, क्योंकि डब्बे में कुल मिलाकर इतने ही रुपए थे। चलिए अब मुझे क्या करना है, इन सबको जोड़ना पड़ेगा। ये कितना आएगा, fifty four x equals to four thirty two. अब आप क्या करेंगे, x की वैल्यू निकालने के लिए 54 से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ से मुझे x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, आठ। और जैसे ही x की वैल्यू आठ मिलती है तो मैं यहाँ पर पुट करके इजीली सारी वैल्यूज बता सकता हूँ। दो रुपए के सिक्कों की संख्या बोला था जो कि अनुपात में फाइव एक्स है और x की वैल्यू आठ है, तो आठ पंजे चालीस, यानी दो रुपए के कितने सिक्के थे, चालीस सिक्के थे। Option D will be the right answer. यहीं अगर आपसे पूछ लेता कि दो रुपए के कुल जितने भी सिक्के थे उनका मूल्य कितना होगा, तो आप मूल्य की जगह पर रखते हो और बोलते अस्सी रुपए। ठीक है, बात समझ में आ गई आपको, क्लियर है। चलिए आते हैं आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, सोलह बच्चों के दो समूह ए और बी में विभाजित किया जाना है, जिसमें दस और छह बच्चे शामिल हैं, यानी सोलह बच्चों को दो हिस्सों में तोड़ा। एक ग्रुप है ए, एक ग्रुप है बी, इसमें है दस बच्चे, इसमें है छह बच्चे। ठीक है, समूह ए के बच्चों द्वारा प्राप्त औसत प्राप्तांक 75 हैं, यानी इन 10 बच्चों का जो एवरेज मार्क्स है वो 75 है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ इन बच्चों का जो टोटल मार्क्स होगा वो 750 होगा? भैया ये थी संख्या, ये था औसत। संख्या गुणित औसत क्या होता है, योग होता है, तो इन सब का योग मुझे मिल गया। ठीक है, आगे क्या बोला है, और सभी 16 बच्चों के औसत प्रतिशत अंक 76 हैं। सभी 16 बच्चे यानी ए प्लस बी दोनों को मिला दूं तो कितने बच्चे होते हैं, 16। इनका जो एवरेज है वो कितना है, 76। तो इनका जो टोटल होगा वो कितने का होगा, उन सभी बच्चों का टोटल होगा 76 इंटू सोलह के बराबर, जो कि होता है 1216, जो कि होता है 1216। तो यहाँ पर मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है बी के बच्चों का औसत प्राप्तांक कितना होगा। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं बोलूँ कि बी क्लास बी जो ग्रुप था उसका एवरेज अगर एक्स था तो इनका टोटल हो जाएगा सिक्स एक्स हो जाएगा। और मुझे पता है कि इन दोनों ग्रुप को मिलाकर ही तो ये 16 लोग बने थे, यानी 10 और 6 को मिलाकर 16 लोग बने थे, तो इसका टोटल और इसका टोटल मिलाने पर मुझे इन 16 लोगों का टोटल मिलना चाहिए, मिलना चाहिए कि नहीं। तो यहाँ पर ये एक इक्वेशन फॉर्म होगी, 750 वहाँ ले जाकर माइनस कर लेंगे, ठीक है, बात समझ में आ गई आपको। तो ये बारह सोलह में से माइनस करना है सेवन फिफ्टी, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा four sixty six. Six x की वैल्यू अगर फोर सिक्सटी सिक्स है तो मुझे क्या करना है, कुछ भी नहीं, सिक्स से डिवाइड करना है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी seventy seven complete two by three, यानी option D will be the right answer. और यही एक्स मेरा एवरेज था सेकंड वाले ग्रुप के लिए, यानी बी ग्रुप के लिए। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा, जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपको अच्छे लगे होंगे, इन्फॉर्मेटिव लगे होंगे और एग्जाम्स में ये क्वेश्चन ज़रूर आपके काम आने वाले हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास क्वेश्चन क्या कह रहा है, आठ, चौबीस, अड़तालीस और अस्सी। ठीक है, मतलब नंबर सीरीज से क्वेश्चन लिया गया है, एट, फिर ट्वेंटी फोर, फिर फोर्टी एट और फिर एट्टी। तो अगला क्या होगा, हमें ये निकालना है। चलिए अब मैं आठ कैसे ला सकता हूँ, तो देखिए आठ को किस प्रकार से ला सकते हैं। यदि मैं तीन का स्क्वायर करके माइनस वन कर दूं तो क्या जाएगा दोस्तों, बता दीजिए, आठ। बोलिए क्लियर है। अब चौबीस कैसे आ सकता है, यदि यहाँ पर दोस्तों मैं पाँच का स्क्वायर माइनस वन कर दूं तो क्या जाएगा दोस्तों, चौबीस। बोलिए क्लियर है। ठीक है, तीन के मतलब यहाँ पर आठ कैसे आया, तीन का स्क्वायर माइनस वन किया तो आठ आ गया। यहाँ पर पाँच का स्क्वायर माइनस वन किया तो क्या आ गया, ट्वेंटी फोर आ गया। मतलब देखिए पहले तीन का स्क्वायर किया उसमें माइनस वन किया, फिर पाँच का स्क्वायर किया उसमें माइनस वन करेंगे। अब आगे क्या होगा, तो आगे सात का स्क्वायर होगा। ठीक है ना फ्रेंड्स, समझ में आ रही सीरीज। तो सात का स्क्वायर माइनस क्या करेंगे, वन। ठीक है, तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, और सभी में क्या करते जा रहे हैं, माइनस वन करते जा रहे हैं। ठीक है, तो क्या जाएगा, फोर्टी एट। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर दोस्तों क्या दिखने को मिल रहा है, सात के बाद में क्या आएगा, नौ, तो नौ का स्क्वायर माइनस वन मतलब क्या आ गया, एटी। और अगला आपका ऑड नंबर क्या होगा, ग्यारह, तो ग्यारह का स्क्वायर माइनस वन कर दीजिए, तो ग्यारह का स्क्वायर दोस्तों कितना, एक सौ इक्कीस, उसमें से एक चला गया तो कितने बचे, एक सौ बीस। यही होगा हमारा answer, option C is correct answer. Clear है सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एफ के पास एच की तुलना में कम किंतु जी से अधिक धन है, ई के पास एफ से अधिक किंतु एच से कम धन है, सबसे निर्धन कौन है? तो यह दोस्तों जो क्वेश्चन है वो ऑर्डर से पूछा गया है, मतलब रैंकिंग ऑर्डर जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर पूछा गया हमसे। आइए ऑर्डर जमाते हैं। यहाँ पर धन की तुलना की गई है और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर सीक्वेंस को अरेंज करना है। चलिए यहाँ पर हमें एलिमेंट दिए हैं चार लोग, है ना, कौन कौन से, एफ, जी, ई और एच। चलिए जमाते हैं इनको। एफ के पास एच की तुलना में कम किंतु जी से अधिक धन है, तो किस प्रकार जमेगा देखिए, तो देखिए यह इस प्रकार जमेगा, एफ के पास जो है वह पैसा एच की तुलना में तो कम है, मतलब एच इसके कहाँ है, ऊपर है, एच के पास ज़्यादा धन है तो उसको कहाँ रखेंगे, ऊपर। एफ के पास उससे कम धन है, किंतु क्या दिया है, जी से अधिक धन है, मतलब जी से क्या है, धन अधिक है। एफ के पास एच से कम धन है और जी से अधिक धन है।
ठीक है दोस्तों, हमने रैंकिंग में पढ़ा था, यदि किसी फ्रेंड ने वीडियो नहीं देखा है तो यूट्यूब पर जाकर आप हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ऑर्डर को हम इसी प्रकार जमाते हैं। किसी भी चीज़ का सीक्वेंस जब जमता है तो उसमें जिस व्यक्ति की एक्यूरेसी ज़्यादा होती है उसे हम ऊपर रखते हैं और जिसकी एक्यूरेसी कम होती है उसको नीचे रखते हैं। जैसे कि यहाँ पर धन की बात की जा रही है तो यदि एफ के पास एच से अधिक धन नहीं है तो उसको एच के नीचे रख दिया और जी से अधिक धन है तो जी के कहाँ रख दिया, ऊपर। चलिए आगे बढ़ते हैं। ई के पास एफ से अधिक किंतु एच से कम धन है। अब देखिए जो ई की बात चल रही है तो उसमें एफ से अधिक धन है, तो ई के पास यदि एफ से अधिक धन है तो कहाँ बनेगा वह, एफ के तो ऊपर, परंतु एच से क्या है, कम धन है, तो एच के कहाँ बनेगा, नीचे। मतलब एच और एफ के बीच में कौन आ जाएगा, ई। तो इस प्रकार हमारे ये चारों जम गए। क्वेश्चन क्या पूछा है दोस्तों हमसे, सबसे निर्धन कौन है, मतलब सबसे गरीब कौन है या सबसे कम पैसा किसके पास है। तो यहाँ पर इस सीक्वेंस में सबसे कम पैसा किसके पास दिख रहा है दोस्तों, तो जी के पास दिख रहा है। ठीक है, option D is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो मिसिंग नंबर से लिया गया है, विलुप्त पद से। यहाँ पर दो चार आठ चौंसठ तीन सात सौ उनतीस नौ सत्ताईस, इस प्रकार से बॉक्स में आगे नंबर दिए गए हैं। और यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया है उसके स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, हमें उसे निकालना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम तीनों में से किसी भी एक बॉक्स को यहाँ पर क्या करेंगे, पहले डिकोड करेंगे और उसी के लॉजिक को तीनों में अप्लाई करके देखेंगे। तो देखिए पहला वाला यदि देखें तो यहाँ पर लिखा है दो, यहाँ पर लिखा है चार और यहाँ पर लिखा है आठ और यहाँ पर लिखा है चौंसठ। देखिए कैसे आ सकता है। यदि मैं चार दोना क्या कर दूं आठ, मतलब इन दोनों क्या कर दूं मल्टीप्लीकेशन, तो उसे यहाँ पर लिखा गया है उस नंबर को ना, चार दूना आठ या बोल सकते हैं दो चौक आठ, तो उसको यहाँ पर लिखा गया है। और आठ का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, तो आठ का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, मतलब चौंसठ। चलिए यह एक लॉजिक है, आइए इसे दूसरे बॉक्स में लगाकर देखते हैं। यदि अप्लाई होता है तो फिर इसी प्रकार से हम तीसरे में लगाकर इसको और फिर आंसर निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन करना है, नौ तिया कितना हो गया सत्ताईस, बोलिए क्लियर है, यहाँ पर लिखा हुआ है। और सत्ताईस का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, तो ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस। तो मतलब हमारा लॉजिक क्या लग रहा है, सही लग रहा है। बस अब इसी लॉजिक को उठाकर हम यहाँ पर लगा देंगे। तो फाइव फोर जाया बोल सकते हैं पाँच चौक का कितना हो गया बीस, जो कि यहाँ पर लिखा गया है। और दोस्तों बीस का स्क्वायर कितना होता है सभी को पता है चार सौ। Option B is correct answer. Clear है? मिसिंग नंबर के आपको थोड़ी सी दोस्तों प्रैक्टिस करना होगी। ये क्वेश्चन सवाल को जो है उलझाते भी हैं जल्दी और सुलझाते भी हैं, मतलब आपका ये टाइम ले सकते हैं यदि आपकी प्रैक्टिस कम है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन बोल रहा है यदि लेक को 81 लिखा जाता है तो बेक को कैसे लिखा जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर लेक को 81 लिखा जा रहा है, मतलब कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन है। देखिए लेक को 81 लिखा रहा, लेक के नंबर क्या होते हैं एल ए सी के। एल का नंबर होता है ट्वेल्व, ए का नंबर होता है वन, सी का नंबर होता है थ्री और के का नंबर होता है इलेवन। अब यदि इन सभी को मैं ऐड कर दूं तो देखिए दो तीन पाँच और दो सात, ठीक है, और यहाँ पर कितना आ गया ट्वेंटी सेवन। तो टोटल इनका कितना बन रहा है ट्वेंटी सेवन, परंतु यहाँ पर कितना लिखा है एट्टी वन।
ठीक है, यहाँ पर कितना लिखा है? 81। अब यदि मैं 27 का डबल भी कर दूं तो क्या आएगा दोस्तों, यदि मैं 27 का डबल कर दूंगा तो आ जाएगा 54, परंतु यहाँ पर कितना लिखा है? 81। और यदि मैं 27 का गुणा 3 से, या बोल सकते हैं 27 को 3 बार मल्टीप्लिकेशन कर दूं तो यहाँ पर मैं क्या जाएगा मेरे पास में 27 तिया कितना हो जाएगा? 81। ठीक है, 27 यदि मैं 3 का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो क्या जाएगा मेरे पास में 81। चलिए अब उसी प्रकार बेक को कर लेते हैं, तो बेक के नंबर लिख लेते हैं बी ए सी के। देखिए बी का नंबर 2, ए का नंबर 1, सी का नंबर 3 और के का नंबर 11। चलो इन सबको ऐड कर लेते हैं। तो देखिए 11 और 3 14 15 16 17, यहाँ पर क्या आ गया 17। और 17 का मल्टीप्लाई जैसे यहाँ पर 3 में किया है तो यहाँ पर भी किसमें करेंगे 3 में, तो 17 तिया इक्यावन। अब देखिए यहाँ पर 51 का ऑप्शन में दिख रहा है क्या? नहीं। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमने जो अभी लॉजिक लगाया है दोस्तों वो लॉजिक तो सही लगा है, परंतु वो उससे आंसर नहीं आ रहा है। मतलब यहाँ पर इस सवाल में इस प्रकार का लॉजिक हमें अप्लाई नहीं करना है, मतलब यहाँ पर अप्लाई नहीं हो रहा है। तो और किस प्रकार से हम यहाँ पर लेग के थ्रू 81 ला सकते हैं, तो देखिए अब मैं इनके रिवर्स नंबर लिखता हूँ। जैसे देखिए एल का नंबर कितना होता है दोस्तों 12, परंतु एल का उल्टा नंबर क्या होता है दोस्तों, तो एल का उल्टा नंबर होता है 15। ठीक है, ए का उल्टा नंबर होता है 26, सी का उल्टा नंबर होता है 24 और के का उल्टा नंबर होता है 16। क्लियर है, इन सभी को ऐड कर दीजिए। तो देखिए छः और चार दस, दस और छः सोलह और पाँच इक्कीस के एक हाथ के आ गए दो। ठीक है, दो दो चार दो छः और दो कितने हो गए आठ, तो क्या आ गया 81। क्लियर है, अब यहाँ पर लेग के यदि मैंने रिवर्स अल्फाबेट के नंबर लिखे हैं तो मुझे क्या मिल रहा है 81। उसी प्रकार से यहाँ पर मैं बेक के रिवर्स नंबर लिख लूंगा, मतलब बी का उल्टा क्या हो जाएगा, तो बी का उल्टा हो जाएगा 25, ए का उल्टा नंबर क्या हो जाएगा 26, सी का उल्टा नंबर क्या हो जाएगा 24 और के का उल्टा नंबर क्या हो जाएगा 16। ठीक है फ्रेंड्स, इन सभी को जब आप ऐड कर लेंगे तो यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारे पास में 91। Option D is correct answer. Clear है। और कोडिंग डिकोडिंग वाले चैप्टर में दोस्तों मैंने आपको रिवर्स अल्फाबेट को और उनके नंबरों को कैसे याद करना है उसको शॉर्ट ट्रिक बता रखा है। क्लियर है, जिन दोस्तों ने नहीं देखा है उसको देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर हमें जो क्वेश्चन मार्क दिया है उसके स्थान पर कौन सा नंबर आ सकता है उसको निकालना है। चलिए यहाँ पर बिल्कुल क्लियर है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें एक मैट्रिक्स दिया हुआ है जहाँ पर तीन कॉलम और तीन रो दिए गए हैं। अब देखिए यहाँ पर यदि हम बात करें कॉलम वन, कॉलम टू और कॉलम थ्री की और रो वन और रो टू की, तो देखिए यहाँ पर छोटे छोटे नंबर दिए गए हैं और यहाँ पर जो है तीसरे रो में आपको बड़े बड़े नंबर दिए गए हैं और ऑप्शन में भी कैसे हैं, बड़े नंबर। ठीक है, तो बड़े नंबर कैसे आ सकते हैं, या तो स्क्वायर क्यूब करके या फिर मल्टीप्लिकेशन करके, या फिर देखिए दोस्तों और क्या लॉजिक लग सकता है। अब यहाँ पर मैं दोस्तों क्या करूंगा, लॉजिक हमारा यहाँ पर क्या होगा, ट्रिक कैसे अप्लाई करना है यहाँ पर हमें इस छः और सात से हम 85 कैसे लेके आ सकते हैं, मतलब पिचासी कैसे लेके आ सकते हैं, हमें उसको आइडेंटिफाई करना होगा। देखिए यदि छः सात बयालीस कर देंगे 42, तो यहाँ से नहीं आ रहा, ठीक है 85। अब यदि मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, छः का स्क्वायर ठीक है, कितना होता है? थर्टी सिक्स और सात का स्क्वायर, इस छः का स्क्वायर कर दिया और इस सात का स्क्वायर कर दिया, कितना हो गया? फोर्टी नाइन और यदि मैं इन दोनों को अब ऐड करता हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है? एटी फाइव बोलिए क्लियर है। आगे चेक करते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है? आठ और यहाँ पर क्या लिखा है? नौ। तो आठ का स्क्वायर कर दीजिए, कितना हो गया? सिक्सटी फोर और नौ का स्क्वायर कर दीजिए, कितना हो गया? एटी वन ठीक है, इन दोनों को ऐड कर दीजिए तो यहाँ पर कितना जाएगा? वन फोर्टी फाइव जो कि यहाँ पर लिखा गया है। तो क्लियर है दोस्तों, समझ में आ गया लॉजिक क्या अप्लाई हो रहा है? तो यहाँ पर भी बस आप क्या करिए, बारह और चौदह का स्क्वायर करिए तो बारह का स्क्वायर दोस्तों कितना, सभी को पता है, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर और फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, तो दोस्तों फोर्टीन का स्क्वायर होता है वन नाइन्टी सिक्स। ठीक है, अब इन सभी को ऐड कर लीजिए तो क्या जाएगा, थ्री फोर्टी, तीन सौ चालीस। Option C is correct answer. Clear है, लॉजिक लग गया मतलब तो ये क्वेश्चन जो है वो आपके वो बिल्कुल एक से डेढ़ मिनट में या एक मिनट के भी अंदर अंदर सॉल्व आराम से हो सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यहाँ पर दिया गया है यदि तीन पाँच छः सात चार को कूट भाषा में पाँच सात आठ नौ छः लिखा जाए तो फोर टू वन थ्री या बोल सकते हैं चार दो एक तीन को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा। देखिए दोस्तों, कोडिंग डिकोडिंग के ऐसे प्रकार के क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए हमारी जो मेथड होती है हम उसी को यहाँ पर अप्लाई करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे हम यहाँ पर मेन कंटेंट, जो कि हमें क्या दिया गया है, तीन पाँच छः सात और चार। उसको क्या लिखा गया है, मतलब उसका कोड क्या है, उसको हम नीचे लिख लेंगे। यहाँ पर लिखा है पाँच सात आठ नौ और छः। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर लॉजिक अप्लाई करते हैं। देखिए यदि मुझे तीन से पाँच पर जाना होगा तो मुझे क्या करना होगा, प्लस का दो करना होगा। यदि मुझे पाँच से सात पर जाना होगा तो वही क्या करना होगा, प्लस का दो। छः से आठ में क्या होगा, प्लस का दो। सात से नौ में क्या होगा, प्लस का दो। चार से छः में क्या होगा, प्लस का दो। मतलब लॉजिक समझ में आ गया सभी को। यहाँ पर क्या लॉजिक लग रहा है, सभी में क्या कर रहे हैं, प्लस टू। तो जिस प्रकार से हमें यहाँ पर निकालने को बोला था कोड, उसी प्रकार से हमें निकालेंगे कोड किसका, फोर टू वन थ्री का भी। सभी में क्या कर दो, plus two plus two plus two plus two. चलिए चार में दो जोड़ दीजिए छः, दो में दो जोड़ेंगे चार, एक में दो जोड़ेंगे तीन और तीन में जोड़ेंगे तो पाँच। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या बनेगा, six four three five. Option A is correct answer. Clear है सभी को? चलिए समझ में आया, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोला है, बी सी डी जेड जिस प्रकार से संबंधित है किससे, सी डी ई वी से, उसी प्रकार से यहाँ पर हमें निकालना है डी ई एफ टी किस प्रकार संबंधित होगा इन चारों में से कौन सा ऑप्शन से। ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन जो है वो आपके अल्फ़ाबेट एनालॉजी से लिया गया है। आइए इसे यहाँ पर लिख लेते हैं। बी सी डी जेड संबंधित है किससे, सी डी ई वी से। उसी प्रकार से हमें निकालना है डी ई एफ टी किस प्रकार संबंधित होगा, ठीक है। चलो यहाँ पर यदि हम देखें पहले से पहले एलिमेंट की तरफ, मतलब बी से सी की तरफ तो क्या हो रहा है प्लस वन, सी से डी की तरफ देखें तो क्या हो रहा है प्लस वन, डी से ई की तरफ देखें तो क्या हो रहा है प्लस वन। परंतु अब जेड से यदि मैं वी पर जा रहा हूं तो क्या हो रहा है दोस्तों, जेड का नंबर होता है छब्बीस, वी का नंबर होता है बाईस, मतलब माइनस फोर। क्लियर है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ पर भी हमें वही करना है, तो तीनों में क्या कर देंगे plus one plus one plus one, और लास्ट वाले में क्या करना है माइनस का फोर। तो देखिए डी के बाद क्या जाएगा ई, ई के बाद क्या जाएगा एफ, और एफ के बाद क्या जाएगा जी। परंतु यहाँ पर क्या करना है माइनस फोर, टी का नंबर होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस फोर मतलब सिक्सटीन, और सिक्सटीन पे दोस्तों क्या आता है पी। तो यही होगा हमारा answer E F G P. देख लीजिए कौन सा ऑप्शन में लिखा है, ऑप्शन सी में, E F G P. Clear है सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए समीकरणों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो यह दोस्तों क्वेश्चन जो है वो आपके मैथमेटिकल रीजनिंग से लिया गया है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और उनमें से हमें सिंबल यहाँ पर पुट करना है। तो पहला ऑप्शन को छोड़ के बाकी के ऑप्शन को हम चेक करते हैं, ठीक है, क्योंकि जरूरी नहीं कि हर बार पहले ही ऑप्शन सही हो, तो इसलिए सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ ऐसे चेक करना चाहिए। चलो दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन में क्या लिखा है, डिवाइड इंटू और बराबर। तो देखिए यहाँ पर पहले मैं लिख लेता हूँ थर्टी नाइन, फिर क्वेश्चन मार्क की जगह पर यहाँ पर पहले हम क्या रख रहे हैं डिवाइड, फिर क्या लिखा है इलेवन, फिर अगला क्वेश्चन मार्क है तो अगला सिंबल क्या है यहाँ पर इंटू, तो यहाँ पर इंटू कर देंगे। फिर क्या लिखा है थर्टी थ्री, फिर अगला क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या जाएगा बराबर, किसके वन वन सेवन के। अब हमें इसे चेक करना है कि हमने जो ये सेव सिंबल रखे हैं ऑप्शन बी के, क्या वह सही है या इस इक्वेशन को वो सेटिस्फाई कर रहे हैं। चलिए आइए चेक करते हैं। इसको मैं दोस्तों कैसे किस प्रकार लिख सकता हूँ, यदि मैं 39 डिवाइडेड बाय 11 इंटू थर्टी थ्री लिख दूँ तो भी क्या होगा, सेम बात ही होगी, ठीक है, मतलब 11 को नीचे लिख दिया इस प्रकार से। अब इससे होगा क्या, 11 से यहाँ पर डायरेक्ट आपको 33 कटता हुआ दिख जाएगा, तो ग्यारह तिया कितना हो गया 33। अब यहाँ पर बचा क्या 39 और 3, बस 39 में 3 का मल्टीप्लाई कर दीजिए, मतलब तीन नाम कितना हो गया 27, ठीक है, या नौ तिया सत्ताईस बोल सकते हैं, और तीन तिया नौ और दो ग्यारह। तो यहाँ पर हमारी जो इक्वेशन है वो क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। 117 आंसर आ रहा है, कौन से ऑप्शन से, बी ऑप्शन से। यदि हम इस इक्वेशन में डिवाइड इंटू और बराबर रख देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा 117, जो कि हमें यहाँ पर समीकरण सिद्ध करने के लिए बोला था। क्लियर है सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह आपके अल्फाबेटिक सीरीज से लिया गया है। डबल ए फिर B D, sorry B D नहीं है, क्या दिया गया है वहां पर डी बी दिया गया है। डबल ए के बाद में डी और फिर बी है, फिर आई सी फिर पी डी, तो अगला क्या होगा यह निकालना है। ठीक है, क्या करेंगे दोस्तों, पहले से पहला एलिमेंट कनेक्ट करते हैं और दूसरे से दूसरा। तो यहाँ पर पहले से पहला करता हूँ, ए से यदि मैं डी पर जाता हूँ तो क्या और जुड़ रहा है, प्लस का तीन। डी से आई पर जा रहा हूँ तो क्या जुड़ रहा है, प्लस का पाँच। आई से पी पर जा रहा हूँ तो क्या जुड़ रहा है, प्लस का सात। तो समझ में आ रहा है फ्रेंड सभी को, यहाँ पर तीन जुड़ा, यहाँ पर पाँच जुड़ा, यहाँ पर सात जुड़ा, तो अगला क्या जुड़ेगा, नौ। तो पी में सात जोड़ दीजिए, मतलब सॉरी पी में नौ जोड़ दीजिए, तो क्या जाएगा यहाँ पर पी का नंबर होता है सोलह, सोलह और नौ पच्चीस, मतलब पच्चीस पे कौन आता है, वाई। ठीक है, अब दूसरा पद देखते हैं, यहाँ पर ए से बी पर गए तो क्या हुआ, प्लस वन, बी से सी पर गए तो भी क्या हुआ, प्लस वन, सी से डी पर गए तो भी क्या हुआ, प्लस वन, तो यहाँ पर भी क्या कर देंगे, प्लस का वन, तो डी में एक जोड़ दीजिए, क्या जाएगा, ई। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, Y E, option C is correct answer. Clear है सभी को। अगला क्वेश्चन देखिए, नंबर एनालॉजी से दिया गया है, जिस प्रकार से 32 का संबंध किससे है, 66 से है, उसी प्रकार 134 का संबंध होगा। क्लियर है। चलिए अब यहाँ पर क्या अप्लाई कर सकते हैं, देखिए 32 से मैं छाछठ कैसे ला सकता हूँ, यदि मैं 32 इंटू टू कर दूं तो क्या मिलेगा मुझे, बता दीजिए, 64। ठीक है, 64 है, परंतु यहाँ पर कितना है, 66, तो यहाँ पर क्या कर देते हैं, प्लस का 2, तो हमें क्या मिल रहा है, 66। अब उसी प्रकार से यहाँ पर 134 में भी अप्लाई करना होगा यही लॉजिक को, तो आइए 134 का मल्टीप्लाई किससे कर देते हैं, 2 से, तो 134 का डबल कितना दोस्तों, दो सौ अड़सठ, बोलिए क्लियर है। प्लस टू कर देंगे क्योंकि ऊपर भी क्या हुआ है प्लस टू, तो नीचे भी क्या करना पड़ेगा प्लस का टू, तो क्या आ जाएगा 270। ठीक है, देख लीजिए ऑप्शन में दिख रहा है क्या 270, तो जी हाँ बिल्कुल दिख रहा है, option C is correct answer. Clear है सभी को। चलिए समझ में आ रहा है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति फल, लाल और कमीज के सही संबंध को दर्शाती है। मतलब वेन डायग्राम से क्वेश्चन लिया गया है, यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमें बताना है दोस्तों फल, लाल और कमीज के सही संबंध को कौन सी आकृति जो है दर्शाती है। तो देखिए दोस्तों हम सभी को पता है लाल जो है वो एक कलर है, और लाल जो है दोस्तों वो फल भी होते हैं कुछ, और कुछ कमीज़ें क्या होती है लाल भी होती है। ठीक है, यहाँ पर क्या जाएंगे कमीज़ और यहाँ पर क्या जाएंगे फल। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा यह जो डायग्राम है इन तीनों के बीच के संबंध को सही रूप से दर्शा रहा है। तो ऐसा डायग्राम दोस्तों कहाँ पर दिख रहा है, ऑप्शन थर्ड में, तो यही होगा हमारा सही आंसर। क्लियर है सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक पासे की दो स्थितियां नीचे दी गई हैं, यदि ऊपरी सतह पर छह अंक हो तो निचली सतह पर कौन सा अंक होगा। ठीक है, अब यहाँ पर हमें छः के विपरीत में निकालना है कि क्या आएगा, तो यहाँ पर हमारी शॉर्ट ट्रिक अप्लाई हो जाएगी, किसकी, डाइस की शॉर्ट ट्रिक। देखिए हमारी ट्रिक क्या बोलती है, दो पासे ऐसे चुनना है जिसमें एक फलक कॉमन हो, जैसे कि यहाँ पर क्या है फलक कॉमन छः, ठीक है, और छः के विपरीत में ही हमें पता लगाना है कि क्या आएगा। तो यहाँ पर कौन सा नंबर एक अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर एक नंबर जो नहीं है वह क्या है, दो। Option B is correct answer. Clear है सभी को। तो हमारे शॉर्ट ट्रिक के जरिए डाइस के क्वेश्चनों को सॉल्व करना बिल्कुल ही क्या होता है, आसान। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति खाने योग्य जलेबी और मिठाई के बीच के संबंध को दर्शाती है? तो देखिए, खाने योग्य जलेबी और मिठाई, तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो हुआ हमारा बिल्कुल सही होगा। कैसे? जो बड़ा वाला रिंग है वह क्या हो जाएगा? खाने योग्य हो जाएगा, और एक तरफ क्या जाएगी? जलेबी, एक तरफ क्या जाएगी? मिठाई। ठीक है, तो मिठाई और जलेबी दोनों क्या होती हैं? खाने योग्य वस्तुएं। Option A is correct answer. अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है अल्फाबेटिक सीरीज से, A C, F H, K M और पी आर। तो बोले अगला क्या होगा? क्या करना है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल जैसा हम करते आ रहे हैं, पहले से पहले पद को जोड़ना है। यदि ए से एफ पर जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, एफ से के पर जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, के से पी पर जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, और पी में भी यदि मैं पाँच जोड़ दूंगा तो क्या जाएगा मेरे पास में यहाँ पर यू. उसी प्रकार से आइए दोस्तों सेकंड वाला स्टेप निकाल लेते हैं। यदि सी से एच पर जाएंगे तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, एच से एम पर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, एम से आर पर जा रहे हैं तो क्या हो रहा है? प्लस का पाँच, तो आर में भी क्या करना पड़ेगा हमें? पाँच प्लस का फाइव ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या जाएगा? डब्ल्यू। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? U W. Option C is correct answer. तो दोस्तों इसलिए मैं आपको कहता हूँ आपको ए बी सी डी के नंबर जो है वो पूरे याद होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि वो आपको दो से तीन चैप्टरों में सवाल को सॉल्व करने के लिए सूटेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे और क्वेश्चन जल्दी से जल्दी आपके लग भी जाएंगे। तो दोस्तों अल्फ़ाबेट के नंबर याद कर लीजिए। यदि किसी फ्रेंड ने याद नहीं किए हैं तो मैंने कोडिंग डिकोडिंग का एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें अल्फ़ाबेट के नंबरों को किस प्रकार याद किया जाता है, मैंने आपको ट्रिक बताई है, आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, गाड़ियों की एक पंक्ति में मारुति बाईं ओर से बीसवें स्थान पर है। चलिए बनाते हैं। गाड़ियों की एक पंक्ति है, उसमें जो मारुति है वह बाएं से कौन से स्थान पर है? बीसवें स्थान पर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या दिया है? होंडा मारुति के दस स्थान दाएं हैं, मतलब दस स्थान दाएं हैं, मतलब मारुति के दस स्थान दाएं कौन है? होंडा। तो यहाँ पर कौन आ जाएगी? होंडा। तो यहाँ पर लेफ्ट से होंडा का प्लेस कौन सा हो जाएगा? थर्टी। बोलिए क्लियर है? ठीक है, दसवें स्थान पर है, मतलब कौन सा प्लेस हो जाएगा? थर्टी हो जाएगा। ठीक है, होंडा का प्लेस यहाँ पर थर्टी है, इसको और मिड में लिख देता हूँ आपके लिए। और दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मारुति और होंडा के मध्य में यदि बीच में बात करें तो कितने लोग बैठे हैं? नौ लोग, या बोल सकते हैं नौ कार हैं। ठीक है, चलिए, तथा पंक्ति में बिल्कुल मध्य में है कौन? होंडा। होंडा मारुति के दस स्थान दाएं भी है और पंक्ति के बिल्कुल कहाँ पर है? मध्य में भी है। तो पंक्ति के बिल्कुल मध्य में मतलब कहाँ पर है? सेंटर में है।
ठीक है, पंक्ति में कितनी गाड़ियां हैं? अब यदि ये सेंटर में है, मतलब बाएं से इसका स्थान तीसवा है, तो दाएं से भी इसका स्थान कौन सा होगा दोस्तों? तीसवा। या इसका एक तरीका और है, कैसे निकाल सकते हैं? देखिए इसके लेफ्ट हैंड साइड में, मतलब होंडा के लेफ्ट हैंड साइड में कितने लोग बैठे हुए हैं? उनतीस। तो उसी प्रकार से होंडा के राइट हैंड साइड में कितने लोग बैठे होंगे या कितनी कारें बैठी होंगी? ट्वेंटी नाइन बैठी होंगी, क्योंकि होंडा के बारे में बोला गया है कि वो कहाँ पर है? मिड में है, मतलब बिल्कुल मध्य में है। तो जब होंडा मध्य में है तो होंडा के लेफ्ट हैंड साइड में जितनी कारें होंगी उतनी ही कारें कहाँ पर होंगी? राइट हैंड साइड में। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ चुका है। क्या निकालना है यहाँ पर? ट्वेंटी नाइन और ट्वेंटी नाइन ऐड कर दीजिए, क्या आ गया दोस्तों? फिफ्टी एट। और एक कार आपको और ऐड करना होगी, वह कौन सी होगी? होंडा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? फिफ्टी नाइन। इतना क्लियर है सभी को, समझ में आया? यहाँ पर टोटल कार पूछी थी तो हमने क्या करा, होंडा के लेफ्ट हैंड साइड वाली कार काउंट कर ली, होंडा के राइट हैंड साइड वाली काउंट कर ली और होंडा को यहाँ पर ऐड कर दिया। ठीक है ना। चलिए, तो option B is correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। यदि किसी कूट भाषा में मोबाइल को four six two nine three five लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में रिकॉर्ड को किस प्रकार लिख सकते हैं? ठीक है, तो यदि किसी कूट भाषा में मोबाइल को, आइए यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसे। यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग mobile M O B I L E, ठीक है, फोर सिक्स टू नाइन थ्री और फाइव। क्लियर है। चलिए, एम का नंबर कितना होता है दोस्तों? तो तेरह, ओ का नंबर पंद्रह, बी का नंबर दो, आई का नंबर नौ, एल का नंबर ट्वेल्व और ई का नंबर फाइव। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर एम को क्या लिख रहा है? चार, है ना। तो तीन और एक को क्या मिल के बना दिया? चार, मतलब यूनिट डिजिट बना दिया गया है। ओ का नंबर कितना होता है? पंद्रह, तो पाँच और एक को मिला के क्या कर दिया गया है? छः, मतलब यूनिट डिजिट बना दिया गया है। ठीक है, दो ऐसा कैसे ही, नौ ऐसा कैसे ही। अब देखिए यहाँ पर वन और टू, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या जाएगा? थ्री। ठीक है, और ये क्या आ गया? फाइव। मतलब यहाँ पर जो भी कोड दिया है उसको यूनिट डिजिट बना के नंबर को यहाँ पर लिख दिया गया है। अब हमें किसका कोड निकालना है? तो हमें निकालना है रिकॉर्ड का कोड। तो आइए यहाँ पर लिख लेते हैं रिकॉर्ड। ठीक है, आर का नंबर कितना? अठारह, ई का नंबर पाँच, सी का नंबर तीन, ओ का नंबर पंद्रह, आर का नंबर अठारह और डी का नंबर कितना होता है दोस्तों? चार होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आठ और एक को जोड़ लीजिए, कितना आ गया? नौ। यहाँ पर पाँच ऐसा का ऐसा ही, यहाँ पर तीन वैसा का वैसा ही, यहाँ पर एक और पाँच को जोड़ दीजिए कितना हो गया? छः, और यहाँ पर आठ और एक को जोड़ दीजिए कितना हो गया? नौ, और यहाँ पर कितना? फोर। तो देखिए यहाँ पर हमने यूनिट डिजिट में कन्वर्ट कर दिया पूरा सवाल को, तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या आ गया? Nine five three six nine four. मतलब यहाँ पर हमारा आंसर आ गया nine five three six nine four. ठीक है, देख लीजिए कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है, nine five three six five four, option C is correct answer. Clear है इतना सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमें मिरर इमेज दिया गया है। अब यहाँ पर मिरर के बाद वाली जो है इमेज हमें दी गई है और मिरर के पहले वह इमेज क्या होगी उसको बताना है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मिरर इस प्रकार से यहाँ पर लगा हुआ है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर हमें क्या पता है, मिरर इमेज में दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता रखा है लेफ्ट और राइट क्या होते हैं आपस में इंटरचेंज, और अप डाउन कैसे होते हैं यहाँ पर सेम, इसमें कोई चेंजेस नहीं आता। ठीक है, अब यहाँ पर जो देखिए एन उल्टा लिखा गया है वह राइट हैंड साइड में चला जाएगा, मतलब इस तरफ जब आएगा जब, ठीक है, और इस प्रकार से यहाँ पर जो बाद वाला एन जो सीधा बना हुआ है वह इसके लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा और किस प्रकार आ जाएगा, उल्टा बना हुआ आ जाएगा। ठीक है, मतलब कुछ इस प्रकार से एन बन जाएगा यहाँ पर, और ये वाला जो है, ठीक है, ये कैसा आ जाएगा, बिल्कुल सीधा आ जाएगा। और इसके बगैर यहाँ पर अब देख लीजिए नीचे, अब यहाँ पर जो एन है इसको यदि हम देखें तो यह एन उस तरफ चला जाएगा, मतलब राइट हैंड साइड में, और जेड कहाँ पर आ जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में। परंतु यहाँ पर जेड सीधा है तो यहाँ पर जेड कैसा दिखेगा, उल्टा दिखेगा, और यहाँ पर आपका जो एन है वह कैसा हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से। ठीक है, तो यहाँ पर हमें इस प्रकार का जो है ऑप्शन देखना है, कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है। तो देखिए ऑप्शन फोर जो है वह इसी प्रकार का दिख रहा है, मतलब मिरर इमेज जो है, जो कंटेंट लेफ्ट में है वह राइट में चला जाएगा, जो राइट में है वह लेफ्ट में चला जाएगा, और अप डाउन कैसे रहेंगे, सेम रहेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला है, जिस प्रकार पक्षी का संबंध पंख से है उसी प्रकार मत्स्य का संबंध होगा। मत्स्य मतलब मछली। ठीक है, मछली मतलब जिस प्रकार से पक्षियों के क्या होते हैं, पंख होते हैं, उसी प्रकार से मत्स्य की क्या होती हैं, झिल्ली होती हैं, या उसे क्या बोल सकते हैं, शल्क बोल सकते हैं। क्लियर है, option B is correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन मिरर इमेज से लिया गया है। यहाँ पर हमें प्रश्न आकृति दी है। अब यहाँ पर मिरर लगा के दिया गया है, मतलब हमें मिरर इमेज निकालना है या वास्तविक इमेज दे रखी है। क्या करना है दोस्तों, सभी को पता है, जो चीज़ लेफ्ट में है वह राइट में जाएगी, जो राइट में है वह लेफ्ट में जाएगी। तो देखिए यहाँ पर जो दो बिंदु राइट में है वो लेफ्ट में होंगे, मतलब देखिए ऑप्शन सेकंड, थर्ड और फोर्थ में दिया हुआ है, मतलब सॉरी ऑप्शन सेकंड और थर्ड में दिया हुआ है। अब यहाँ पर हमारा आंसर ऑप्शन या तो सेकंड होगा या थर्ड होगा। आइए कैसे पता लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए यह जो एक इमेज बनी गई है, इसमें जो यह वाली बात है, यह वाला जो स्क्वायर या बोल सकते हैं रेक्टेंगल बना हुआ है, यह थोड़ा सा बड़ा बना हुआ है और लेफ्ट हैंड साइड में बना हुआ है। इसी को जब हम मिरर में देखेंगे तो कैसा दिखेगा, बड़ा और राइट हैंड साइड में। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इसको यह छोटा है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा, यह आंसर गलत होगा। आंसर सही क्या होगा, ऑप्शन थर्ड। मतलब यदि इस आकृति को मिरर में रखेंगे तो ये थर्ड नंबर की आकृति ऐसा दिखेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द चुनिए। मतलब यहाँ पर जो क्वेश्चन है वह आपका क्लासिफिकेशन से लिया गया है। तो देखिए क्या दिया गया है, उपद्वीप, द्वीप, खाड़ी और कैप। तो देखिए फ्रेंड्स, उपद्वीप, द्वीप और खाड़ी जो है यहाँ पर नेचुरल चीज़ की बात कर रहे हैं, मतलब प्रकृति की बात चल रही है, और केप जो है वो मानव द्वारा पहने जाने वाली एक थिंग है। तो यहाँ पर दोस्तों आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन क्या बोला है, कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के प्रतिरूप को पूरा करेगी। मतलब यहाँ पर एम्बेडेड फिगर से क्वेश्चन लिया गया है। यहाँ पर हमें जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सी आकृति जो है इस आकृति को पूरा कर देगी। तो देखिए आकृति समझ लेते हैं, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर देखिए ब्लैक वाला हिस्सा है, मतलब एक तरफ भरा हुआ है, एक तरफ नहीं भरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर लेफ्ट में भरा हुआ है, राइट में नहीं भरा हुआ है। इसी का अपोजिट यदि हम देखें, मतलब इसी का अपोजिट यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, यहाँ पर राइट वाला हिस्सा जो है वो भरा हुआ है, लेफ्ट वाला कैसा है, खाली है, ठीक है। बस इसी लॉजिक को हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। यहाँ पर लेफ्ट वाला हिस्सा भरा हुआ है, राइट वाला खाली है, तो इसका अपोजिट क्या होगा दोस्तों, इसका अपोजिट हो जाएगा, यहाँ पर राइट वाला हिस्सा जो है वो भरा होना चाहिए और लेफ्ट वाला हिस्सा कैसा होना चाहिए, खाली, ठीक है। तो यहाँ पर हम जब आकृति दूसरी ऑप्शन दूसरे को रखेंगे तो क्या हो जाएगा, यह क्लियर हो जाएगा, पूरा वैसे वैसे ही बन जाएगा। देखिए कुछ इस प्रकार से आकृति बनी हुई है और यहाँ पर ये वाला हिस्सा जो है यह क्या रहेगा, फिल रहेगा, ठीक है। इसको ब्लैक कलर से फिल कर देते हैं, चलिए तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार की आकृति जो है वो पूरा करेगी। Option second is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, जिस प्रकार घोड़े का संबंध बछेड़ा से है उसी प्रकार हंस का संबंध होगा। तो देखिए घोड़े का संबंध बछेड़ा से है तो बछेड़ा क्या होता है, घोड़े का बच्चा। तो यदि यहाँ पर दिया है घोड़ा और यह घोड़े का बच्चा, उसी प्रकार यहाँ पर हंस, तो हंस का बच्चा क्या कहलाएगा, हंस शावक। Option C is correct answer. Simple question था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए क्या बोला है, प्रश्न आकृति, और यहाँ पर हमें उत्तर आकृति दी गई है चार। इनमें से कौन सी आकृति जो है वो इस डायग्राम को पूरा करेगी, मतलब एम्बेडेड फिगर से क्वेश्चन लिया गया है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए यहाँ पर क्या है, दो जो ट्रायंगल है वह रिवर्स है और किसमें है, एक सर्कल में। तो यहाँ पर खाली पार्ट में क्या होगा, तो सीधी सी बात है, एक हमारा एक सर्कल तो पूरा होगा ही होगा, ठीक है। साथ ही साथ क्या होगा, एक ऐसी लाइन आएगी जो कि इस लाइन को टच करेगी और एक इस लाइन को टच करेगी, ठीक है। तो इस प्रकार का जो भी डायग्राम होगा, मतलब क्या होगा, जिसमें एक ऐसा कर्व होगा, एक लाइन ऐसी जाती हुई दिखेगी, एक ऐसा और एक ऐसा, वही होगा हमारा आंसर। तो देखिए कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन थर्ड में। एक लाइन कर्व वाली यह रही हमारी, ठीक है, दूसरी लाइन यह रही हमारी, और ये एक ट्रायंगल ऐसा बन रहा है, ठीक है। चलिए तो option third is correct answer. आपका यहाँ पर दोस्तों इमेजिनेशन पावर थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए और वह आपको ऐसे प्रकार के क्वेश्चनों को देख देख कर या फिर सॉल्व करके आपको इसको पावर को बढ़ाना पड़ेगा या क्वेश्चनों की क्षमता को इनको बढ़ाना पड़ेगा, तो आप इजीली इन क्वेश्चनों को आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, ठीक है। चलिए तो देखिए जे ओ एम जिस प्रकार रिलेट करता है किसे, के पी और एन को, उसी प्रकार पी ई टी रिलेट करेगा किसे। तो देखिए जे से यदि मैं के पर जाता हूं तो क्या हो रहा है, प्लस वन, ओ से पी पर गया तो भी क्या हुआ? प्लस वन, और एम से एन पर गया तो भी क्या हुआ? प्लस वन। तो यहाँ पर भी तीनों में क्या कर दूंगा? Plus one plus one plus one. तो क्यू ई के बाद क्या जाएगा? एफ, और टी के बाद क्या जाएगा? यू. ठीक है, तो क्यू एफ यू यही होगा हमारा आंसर। देख लीजिए कौन सा ऑप्शन लिखा है, ऑप्शन सी में। क्लियर है सभी को इतना? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन जो है वो यहाँ पर कथन निष्कर्ष से लिया गया है। क्या दिया है यहाँ पर? कथन कुछ पेंट रेड है, तो यहाँ पर बना लेते हैं कि कुछ पेंट क्या है, रेड है। अगला क्या दिया है? सभी रेड जो पेंट है वह पीले हैं, मतलब सभी के सभी रेड जो पेंट हैं, मतलब इतने इतने रेड जो पेंट हैं वो क्या है, पीले हैं। ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या जाएगा, पीले। तो यहाँ पर हमें निष्कर्ष दिया है कुछ पेंट पीले हैं। तो देखिए कुछ पेंट पीले हैं, क्या यह कहना सही होगा? तो बिल्कुल सही होगा। कुछ पेंट क्या होंगे, पीले होंगे। और कुछ पीले रेड है, देखिए कुछ पीले क्या है, रेड है, ये भी बिल्कुल क्या होगा, सही, क्योंकि पीला जो पार्ट है वह किसका है, मिड का पार्ट है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हमारे पहला निष्कर्ष और दूसरा निष्कर्ष दोनों क्या हो रहे हैं, सही हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन, यहाँ पर पांच ऑप्शन दिए हैं तो दोनों निष्कर्ष अनुसरण कर रहे हैं, मतलब ऑप्शन ई। यदि केट को कूटलिपि में 3120 लिखा जाता है तो नवीन को कूटलिपि में किस प्रकार लिखा जाएगा, मतलब इसी कूटलिपि में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सी ए टी केट लिख लेते हैं। अब दोस्तों केट को क्या लिखा गया है, 3120। तो देखिए सी का नंबर कितना होता है तीन, ए का नंबर कितना होता है एक, और टी का नंबर कितना होता है ट्वेंटी। अब देखिए इन्हीं तीनों नंबरों को उनने साथ में लिख दिया है बस three one two zero. Clear है? तो उसी प्रकार से हमें कोड किसका निकालना है दोस्तों, नवीन का कोड निकालना है। किसका कोड निकालना है, नवीन का। तो चलिए आइए निकाल लेते हैं। एन का नंबर कितना फोर्टीन, ए का नंबर कितना वन, वी का नंबर ट्वेंटी टू, आई का नंबर नाइन और एन का नंबर अगेन कितना फोर्टीन। क्लियर है? तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा, fourteen one twenty two nine one four. ठीक है, fourteen one twenty two nine one four, option A is correct answer. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दिया है जिस प्रकार सुचालक संबंधित है किससे, तांबा से, उसी प्रकार कुचालक संबंधित होगा किससे। तो यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दिए हैं, लोहा, एल्यूमिनियम, लकड़ी और कोयला। तो देखिए जिस प्रकार से सुचालक संबंधित है किससे, तांबा से, मतलब तांबा सुचालक होता है, उसी प्रकार से यहाँ पर इन चारों ऑप्शन में कुचालक क्या होता है, तो वह होता है लकड़ी। क्लियर है? Option C is correct answer. समझ में आ रहा है फ्रेंड सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि बेक को 10210 के रूप में लिखा जाता है और केक को 20104 के रूप में कूटबद्ध किया जाता है तो मेड को किस प्रकार कूटबद्ध किया जाएगा। चलिए अब यहाँ पर हमें पहले डिकोड करना होगा। आइए डिकोड कर लेते हैं। यदि बेक को क्या बोला है 10210, ठीक है, उसके बाद में केक को क्या बोला है, तो केक को लिख रहा है 20104। तो आगे हमें क्या निकालना है, मेड, एम ए डी ई। चलिए थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। देखिए जैसे कि यहाँ पर बी का नंबर कितना होता है दोस्तों, दो, तो उसमें से क्या कर दिया है, माइनस वन कर दिया, तो क्या आ गया यहाँ पर एक आ गया, ठीक है। ए का नंबर कितना होता है वन, तो उसमें माइनस वन कर दिया तो यहाँ पर क्या आ गया जीरो। फिर सी का नंबर कितना होता है थ्री, तो यहाँ पर माइनस वन किया तो यहाँ पर क्या आ गया टू, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं आपको प्रॉपर लिख के बता देता हूँ, बी ए सी इनको कैसे लिखा है, बी का नंबर दो है तो उसको एक लिखा है, मतलब माइनस वन करके। ए का नंबर वन है तो इसको जीरो लिख दिया है। सी का नंबर थ्री है तो इसको क्या लिख दिया माइनस वन करके टू। और क्या बचा अब के, अब के का नंबर क्या होता है, तो के का नंबर हम सभी को मालूम है इलेवन, इलेवन माइनस वन मतलब क्या टेन, ठीक है। तो इस प्रकार से यह नंबर लिखा गया है दस दो सौ दस। आगे चेक करते हैं, देखिए सी का नंबर कितना होता है दोस्तों थ्री, तो माइनस वन करा तो क्या आ गया टू, बोलिए क्लियर है। वन, वन में से वन माइनस कर दिया तो क्या बचा जीरो, बोलिए क्लियर है। यहाँ पर इलेवन, के का नंबर कितना अभी हमने पढ़ा था इलेवन, इलेवन माइनस वन किया तो क्या आ गया दोस्तों टेन, ठीक है। और यहाँ पर ई, ई का नंबर कितना पाँच, पाँच में से एक घटा दिए तो क्या आ गया चार। मतलब जो भी आपके अल्फ़ाबेट दिए गए हैं उनके जो भी ओरिजिनल नंबर होते हैं सभी में क्या हो रहा है दोस्तों माइनस वन हो रहा है। तो हमें यहाँ पर मेड को भी कुछ प्रकार निकालना है, उसी प्रकार सभी में क्या करना है दोस्तों हमें माइनस वन करना है ओरिजिनल नंबर में से, और उन नंबरों को आपको एज इट इज लिखते जाना है। तो देखिए एम का नंबर कितना होता है दोस्तों तेरह, तेरह में से हम एक घटा देंगे तो क्या बचेगा बारह, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं। ए का नंबर होता है वन, वन में से वन गया तो क्या हो गया जीरो। डी का नंबर कितना होता है दोस्तों चार, चार में से एक गया तो कितने बच गए तीन। और उसी प्रकार से ई का नंबर कितना होता है दोस्तों पाँच, पाँच में से एक घटा दिया तो क्या बचे चार। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा one two zero three four, option B is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर हमें नंबर एनालॉजी से दिया गया है। जिस प्रकार से उनपचास मतलब बोल सकते हैं 49 संबंधित है किससे 64 से, या बोल सकते हैं हिंदी में उनपचास संबंधित है किससे चौंसठ से, उसी प्रकार 144 संबंधित होगा। तो देखिए दोस्तों यह क्वेश्चन तो देखते ही बन रहा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें स्क्वायर क्यूब याद है और उसी पर बेसिस क्वेश्चन जो है पूछा गया है। तो यहाँ पर जो है स्क्वायर बेसिस क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए दोस्तों हम सभी को पता है कि उनपचास किसका स्क्वायर होता है सात का। तो जिस प्रकार सात का स्क्वायर संबंधित है किससे आठ के स्क्वायर से, चौसठ किसका स्क्वायर दोस्तों आठ से, उसी प्रकार यहाँ पर एक सौ चौवालीस दिया है, मतलब किसका स्क्वायर है ये बारह का स्क्वायर संबंधित होगा किससे, तो देखिए सात से आठ पर गया है तो बारह से कहाँ पर जाएगा दोस्तों बता दीजिए तेरह पर, और तेरह का स्क्वायर दोस्तों कितना 169। सभी को पता है, option B is correct answer. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, प्रीति ने राहुल से अधिक अंक प्राप्त किए, यमुना ने दिव्या के बराबर अंक प्राप्त किए, लोकिता ने मंजू से कम अंक प्राप्त किए, राहुल ने यमुना से अधिक अंक प्राप्त किए, मंजू ने दिव्या से कम अंक प्राप्त किए। तो सबसे कम अंक किसने प्राप्त किए? तो बेसिकली दोस्तों यह जो क्वेश्चन है ऑर्डर और रैंकिंग से पूछा गया है। आइए हम अरेंज करते हैं। यहाँ पर हमें अंकों का सीक्वेंस दिया है, जिसके ज़्यादा अंक होंगे हम उसको ऊपर रखेंगे, जिसके कम अंक होंगे उसको हम कहाँ रखेंगे, नीचे। तो आइए पहला पॉइंट पढ़ते हैं। यहाँ पर प्रीति ने राहुल से अधिक अंक प्राप्त किए। तो देखिए यहाँ पर बना लेते हैं, प्रीति ने किससे दोस्तों, राहुल से अधिक अंक प्राप्त किए, तो वहां बनेगी ऊपर और राहुल बनेगा नीचे। चलिए आगे बढ़ते हैं। यमुना ने दिव्या के बराबर अंक प्राप्त किए। अब देखिए यहाँ पर इसको साइड में लिख लेते हैं कि जो यमुना है उसके बराबर मार्क्स किसके हैं, दिव्या के हैं। ठीक है, चलो अब यहाँ पर ये सीक्वेंस में अरेंज नहीं हो रहा इसलिए इसको साइड में लिख लिया। आगे बढ़ते हैं। लोकिता ने मंजू से कम अंक प्राप्त किए, इसको भी साइड में लिख लेते हैं। अब जो लोकिता रहेगी सीक्वेंस में उसने किससे अंक प्राप्त किए कम, मंजू से। तो मंजू कहाँ बनेगी, उसके ऊपर साइड बनेगी। ठीक है, तो हमारे पास अब ये दो पॉइंट हो गए अरेंज करने के लिए। आगे बढ़ते हैं। राहुल ने यमुना से अधिक अंक प्राप्त किए। अब देखिए यहाँ पर अरेंज हो सकता है, हमारे सीक्वेंस में प्रीति है, राहुल है, और यहाँ पर क्या बोला है, राहुल ने यमुना से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। ठीक है, तो राहुल ने यदि यमुना से अधिक अंक प्राप्त किए मतलब यमुना राहुल के कहाँ आएगी, नीचे तरफ। ठीक है, यमुना ने राहुल से कम अंक प्राप्त किए, या बोल सकते हैं यहाँ पर सवाल में दिया है राहुल ने यमुना से अधिक अंक प्राप्त किए, इसलिए राहुल का नाम ऊपर आएगा, यमुना का नाम नीचे आएगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों ध्यान दीजिए, हमारे पास में एक साइड में पॉइंट क्या रखा हुआ है, यमुना और दिव्या के अंक कैसे हैं, बराबर। यमुना ने दिव्या के बराबर अंक प्राप्त किए थे, हमने यहाँ पर पढ़ा था। आइए उसे भी अरेंज कर देते हैं। तो एक ही प्लेस पर यहाँ पर यमुना भी होगी और कौन होगी दोस्तों, दिव्या भी होगी। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट क्या दिया है, मंजू ने दिव्या से कम अंक प्राप्त किए। अब देखिए मंजू ने जो है दिव्या से कम अंक प्राप्त किए हैं, तो दिव्या के कहाँ पर बनेगी, नीचे तरफ, है ना। और इस पॉइंट का एक मतलब और निकलता है कि यदि मंजू ने दिव्या से अंक कम प्राप्त किए मतलब मंजू का अंक किससे कम है, यमुना से भी कम है, क्योंकि यमुना और दिव्या के अंक कैसे हैं, बराबर, जैसा कि हमें सवाल में यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन जम जाएगी दोस्तों, मंजू। क्लियर है सभी को। और देखिए यहाँ पर हमारे पास में एक अरेंज करने वाला पॉइंट और बच गया है, जो कि मैंने यहाँ पर बॉक्स में ले लिया था। क्या दिया है यहाँ पर, मंजू के अंक ज़्यादा है किससे, लोकिता से। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए लिखा भी है, लोकिता ने मंजू से कम अंक प्राप्त किए। अब यदि लोकिता ने मंजू से कम अंक प्राप्त किए तो लोकिता का नाम कहाँ आ जाएगा, सबसे नीचे, और उसके ऊपर कौन बन जाएगी, मंजू। ठीक है, तो इस क्रम में सबसे ज़्यादा मार्क किसके प्राप्त किए दोस्तों, तो प्रीति ने, और सबसे कम किसने प्राप्त किए, तो लोकिता ने। अब देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, सबसे अंक कम किसने प्राप्त किए। ठीक है, तो सबसे कम अंक किसके हैं, लोकिता के। Option D is correct answer.
क्लियर है सभी को? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्या दिया है, तीन, दस, इकतीस, चौरानवे, तो अगला नंबर क्या होगा? मतलब नंबर सीरीज से क्वेश्चन दिया गया है, आइए इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी हम जगह बना लेते हैं, इस सीक्वेंस को लिख देते हैं शॉर्ट में, प्रीति, राहुल, यमुना ऑब्लिक दिव्या, मंजू और लोकिता। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर हम थोड़ी सी स्पेस बना लेते हैं दोस्तों, ताकि हमारा दूसरा क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो जाए और आपको समझ में भी आए। चलिए नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखते हैं नंबर तीन, दस, इकतीस, चौरानवे। अब देखिए नंबर जो है वो बढ़ते जा रहे हैं और ज़्यादा मात्रा में बढ़ रहे हैं, मतलब प्लस प्लस करके नहीं आ सकता। जैसे देखिए तीन से दस, फिर दस तो आ सकता है प्लस सेवन करके, परंतु फिर दस के बाद में तीस, इकतीस हो गया, फिर इकतीस का डायरेक्ट क्या हो गया, नाइन्टी फोर हो गया। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई का लॉजिक लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में किस प्रकार का लॉजिक लग रहा है, आइए समझते हैं। मैं तीन से दस पर किस प्रकार जा सकता हूँ? तो देखिए यदि मैं तीन में मल्टीप्लाई कर दूँ तीन का और उसमें क्या कर दूँ प्लस वन ऐड कर दूँ तो क्या जाएगा मेरे पास में दस। बोलिए क्लियर है, तीन तिया नौ और एक दस, जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया। चलिए अब दस से इकतीस पर कैसे आ सकता हूँ दोस्तों? तो यहाँ पर दस से इकतीस पर जाने के लिए दस इंटू वापस दस में मल्टीप्लाई इसका करूँगा मैं तीन का, ठीक है, और क्या करूँगा प्लस वन, तो दस या तीस और एक इकतीस, जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है, मतलब सीरीज में लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं, इकतीस से चौरानवे कैसे आ सकता है? तो इकतीस से चौरानवे कैसे आएगा, थर्टी वन इंटू थ्री, यहाँ पर तीन में तीन का मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर दस में तीन का मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ पर इकतीस में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे और क्या करेंगे प्लस वन को ऐड करेंगे, तो क्या जाएगा दोस्तों नाइन्टी फोर। क्लियर है इतना सभी को? अब अगला हमारे जो निकालना है वह आंसर कैसे आएगा दोस्तों बता दीजिए। तो 94 में मल्टीप्लाई इसका करेंगे दोस्तों हम तीन का और प्लस क्या करेंगे वन ऐड, जैसा सीरीज में चलता आ रहा है वैसा ही हमको आगे कंटिन्यू करना है, ठीक है। तो जब आप दोस्तों 94 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए 94 में 3 का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चार तिया बारह बचा एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, तो कितना आ गया 282। परंतु यहाँ पर हमें क्या करना है, एक को ऐड करना है, तो क्या जाएगा दोस्तों 283। तो सीरीज का अगला नंबर क्या होगा दोस्तों 283, option C is correct answer. Clear है? सीरीज की दोस्तों आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करना होगी, आप जितने क्वेश्चन सीरीज के लगाएंगे उतने ही लॉजिक आपको मालूम पड़ते जाएंगे कि किस किस प्रकार से दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, तिरसठ कारों की पंक्ति में काली रंग की कार दाईं ओर से बत्तीसवां है, ठीक है, उसका स्थान मतलब कितना है थर्टी टू राइट हैंड साइड से, बाएं ओर से उसका स्थान क्या है। देखिए अब इसे हम हमारी शॉर्ट ट्रिक से अप्लाई करेंगे। हमारी शॉर्ट ट्रिक क्या बोलती है, टोटल बराबर एक तरफ की प्लेस प्लस दूसरी तरफ की प्लेस माइनस वन। और ऐसा कब अप्लाई करते हैं, जब किसी भी एक व्यक्ति या किसी एक पर्सन या बोल सकते हैं किसी एक थिंग की पोजीशन दोनों तरफ से दी जाए और टोटल दिया जाए। तो यहाँ पर हमें देखिए टोटल दिया है कितना सिक्सटी थ्री, ठीक है, दूसरी तरफ से मतलब एक तरफ से प्लेस कितना दिया है थर्टी टू, दूसरी तरफ से प्लेस हमें निकालना है माइनस वन।
क्लियर है इतना सभी को? तो यहाँ पर थर्टी टू माइनस वन कितना हो गया? थर्टी वन। अब यहाँ पर क्या कर लीजिए आप, सिक्सटी थ्री और थर्टी वन, मतलब इस थर्टी वन को बराबर के इस तरफ उठा के ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, बराबर किसके, एन के, मतलब दूसरी पोजीशन के। ठीक है, अब यहाँ पर बस डिफरेंस ले लीजिए तो कितना आ रहा है, थर्टी टू। सिक्सटी थ्री में से आप जब थर्टी वन को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, थर्टी टू। तो एन बराबर थर्टी टू और एन बराबर मतलब क्या है, तो एन बराबर मतलब है बाईं ओर तरफ से। ठीक है, देखिए यहाँ पर जो एम है उसको आप लेफ्ट मान सकते हो, जो एन है उसको राइट मान सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर अभी हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसमें हमने क्या एम को क्या माना है राइट और एन को क्या माना है लेफ्ट। ठीक है, बाईं ओर से उसका स्थान क्या होगा, तो एन बराबर कितना आ रहा है हमारा वैल्यू थर्टी टू। ठीक है, चलिए तो यहाँ से आंसर क्या है, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। यदि प्लस का अर्थ इंटू है, माइनस का अर्थ डिवाइड है, इंटू का अर्थ माइनस है तथा डिवाइड का अर्थ प्लस हो तो निम्नलिखित समीकरण का मान ज्ञात करें। ठीक है, आइए अब यहाँ पर हमें सबसे पहले साइन चेंज करना होगा जो भी हमें क्वेश्चन दिया है, और उसके बाद में फिर इसमें बोर्ड मास लगाकर इस क्वेश्चन का आंसर निकालना होगा। चलिए दोस्तों सिंपल है, आइए सॉल्व करते हैं साथ में। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इक्वेशन कुछ इस प्रकार बनेगी, जैसे कि सिक्स प्लस की जगह पर क्या लिखना है इंटू, तो यहाँ पर आ जाएगा इंटू सिक्सटी फोर। फिर देखिए माइनस की जगह पर क्या लिखना है डिवाइड, तो डिवाइड बाय एट। फिर देखिए दोस्तों डिवाइड की जगह पर क्या लिखना है, तो डिवाइड की जगह पर लिखना है प्लस, तो प्लस फोर्टी फाइव और क्या बचा इंटू, तो इंटू को क्या लिखना है दोस्तों माइनस लिखना है, इंटू को क्या लिखना है दोस्तों माइनस। ठीक है, इंटू का अर्थ क्या है माइनस, तो यहाँ पर कर देते हैं माइनस एट। आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं, बराबर में क्या आएगा। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर बोर्ड मास यदि हम लगाते हैं तो पहले डिवाइड सॉल्व होगा। तो देखिए डिवाइड कैसे सॉल्व कर लेंगे इसको, आठ ही उठी चौंसठ, बोलिए क्लियर है, आठ से इसको काट दिया तो आठ आठ बार चला जाएगा। अब यहाँ पर क्या बचा इंटू प्लस और माइनस, तो पहले क्या करेंगे इंटू, तो आठ छंग अड़तालीस, ठीक है, प्लस के फोर्टी फाइव माइनस के एट, बोलिए क्लियर है। अब यहाँ पर बस सिंपल सा है, माइनस का आठ और प्लस के फोर्टी एट, तो कितने बचे फोर्टी प्लस फोर्टी फाइव। ठीक है, यहाँ पर ये कैंसिल कर दिया हमने फोर्टी एट में से एट को, अल्टीमेटली हमारा आंसर क्या आ गया जल्दी से eighty five. Option A is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया है इसके प्लेस पर कौन सा यहाँ पर नंबर आएगा उसे हमें निकालना है। देखिए मैट्रिक्स फॉर्म दिया गया है, इसके पहले भी हम ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। देखिए यहाँ पर यदि हम देखें कॉलम थर्ड में तो देखिए सभी बड़े बड़े नंबर दिए गए हैं और यहाँ पर ऑप्शन में जो है वो भी बड़े नंबर दिए गए हैं बजाय कॉलम वन और कॉलम टू के। तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, लॉजिक क्या अप्लाई कर रहे हैं दोस्तों, देखिएगा ट्रिक तीन और चार इन दोनों से हम पच्चीस लेके आने की कोशिश करेंगे। तो कैसे ला सकते हैं, देखिए चार तिया बारह मल्टीप्लीकेशन से तो नहीं आ रहा, ठीक है, ये तो वाह बढ़िया बन गया, चार तिया बारह और मल्टीप्लीकेशन से पच्चीस नहीं आ रहा। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तो देखिए दोस्तों तीन का स्क्वायर कितना नौ, चार का स्क्वायर सोलह, यदि दोनों को मैं ऐड करता हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है पच्चीस।
बोलिए क्लियर है। इन दोनों वैल्यू के स्क्वायर को ऐड करा तो क्या आ गया दोस्तों, तीसरी वैल्यू आ गई। आगे चेक करते हैं क्या आगे भी ऐसा हो रहा है। तो देखिए 11 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर, यहाँ पर दिया है 11, यहाँ पर दिया है 12, दोनों का स्क्वायर ऐड कर दो तो 121 में हमें क्या ऐड करना है, 144। ठीक है, तो यहाँ पर क्या जाएगा देखिए दोस्तों, one two sixty five, sorry क्या जाएगा 265, तो आ रहा है। बस तीसरा भी वैसे निकाल लीजिए। क्या करना है यहाँ पर, 17 और 18 का स्क्वायर को ऐड करना है। तो 17 का स्क्वायर दोस्तों कितना होता है, 17 का स्क्वायर होता है 289 और 18 का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों 324। ठीक है, इन सभी को आप ऐड कर लीजिए। तो देखिए नौ चार तेरह के तीन, हाथ के आ गए एक, आठ दो दस और एक, ग्यारह के एक, हाथ के आ गए एक, तीन और तीन छः, तो सिक्स वन थ्री, यही होगा हमारा आंसर। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा दोस्तों, सिक्स वन थ्री। क्लियर है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। इस प्रश्न में दिए गए विकल्पों में विषम अक्षर को चुनिए। अब यहाँ पर हमें जो है क्लासिफिकेशन अल्फाबेट से दिया गया है क्वेश्चन। अब यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा एक अलग है। अब देखिए जो कॉम्बिनेशन दिए हैं आप उनको किस प्रकार चेक कर सकते हैं, आइए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉपर लिख के बता देता हूँ। वहाँ पर क्या थोड़ा सा समझाऊंगा तो आपको हौश पौश हो जाएगा, जगह कम है इसलिए। तो यहाँ पर लिख लेते हैं। देखिए क्या दिया गया है, सी जी ई एफ दूसरा ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन क्या दिया गया है, जे एम एल के, और बता दीजिए दोस्तों चौथा ऑप्शन क्या है, एल के, ये के है, और अगला क्या है, वी वाई एक्स डब्ल्यू, तो वी वाई एक्स और डब्ल्यू। करना क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल सिंपल है। आपको यहाँ पर कोई भी एलिमेंट चेक कर लेना है। जैसे कैसे, पहले स्टेप में आपको पहले और दूसरे के बीच में गैप देख लो कितना है, तो एफ और आई के बीच में कितना गैप होता है, तो एफ का नंबर होता है छः, आई का नंबर होता है नौ, मतलब कितना जुड़ रहा है, प्लस का थ्री। अब ये सभी में चेक करो, ठीक है। देखिए सी से जी पर जा रहे हैं, तीन से सात पर जा रहे हैं, तो क्या हो रहा है, प्लस का फोर। आगे चेक करिए, यहाँ पर जे का नंबर दस, एम का नंबर तेरह, कितना जुड़ रहा है, प्लस का थ्री। आगे चेक करिए, वी का नंबर बाईस, वाई का नंबर पच्चीस, कितना जुड़ रहा है, प्लस का थ्री। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए हमारा आंसर आ चुका है। सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो अलग है बाकी तीनों से। कैसे, जब हम पहले से दूसरे एलिमेंट की तरफ जा रहे हैं तो बाकी तीनों में प्लस थ्री हो रहा है, परंतु इसमें कितना हो रहा है, प्लस का फोर, इसलिए ऑप्शन बी हमारा यहाँ क्या होगा, सही होगा। क्लियर है सभी को? ए बी सी डी के नंबर दोस्तों याद कर लीजिएगा, आपको अधिकतर क्वेश्चनों में ये काम आएंगे। आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनिए। चलिए अब यहाँ पर मिसिंग नंबर से हमें क्वेश्चन पूछा है और थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, सिंपल भी है और ट्रिकी भी है। यहाँ पर हमें बॉक्स में चार नंबर दिए, यहाँ पर भी चार दिए, यहाँ पर तीन दिए और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा उसे निकालना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर हम क्या लॉजिक लगा रहे हैं उसको आप ध्यान से समझिएगा। यदि मैं यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहा हूँ तो देखिए क्या आ रहा है, छः दूनी बारह, बोलिए क्लियर है, और यहाँ पर तीन चौक बारह।
चलिए इसे आगे चेक करते हैं। देखिए आठ नाम कितना होता है? बहत्तर, और बारह छंग भी कितना होता है? बहत्तर। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए दोस्तों छः तिया कितना हो गया? अठारह। अब नौ में हम किसका मल्टीप्लाई करें कि यहाँ पर हमें क्या मिलना चाहिए? अठारह। ठीक है, तो किसका मल्टीप्लाई करेंगे? दो का। Option B is correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, कोडिंग डिकोडिंग से लिया गया है। यदि I बराबर नौ और एस एल I P मतलब स्लिप बराबर फिफ्टी सिक्स, देखिए I का नंबर तो कितना होता है? नौ। अब स्लिप को चेक करते हैं, एस एल I P. अब देखिए एस का नंबर दोस्तों कितना होता है? तो उन्नीस होता है। एल का नंबर कितना होता है? ट्वेल्व। I का नंबर कितना होता है? नाइन। और पी का नंबर कितना होता है? सोलह। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए नौ नौ अट्ठारह, अठारह और दो बीस और छः छब्बीस के छः, हाथ के आ गए दो, दो और तीन कितना? पाँच। मतलब सिंपली जो भी यहाँ पर हमें वर्ड दिया है उसको हमने यहाँ पर जो भी ओरिजिनल नंबर है उसको ऐड कर दिया है, तो कितना आ गया? Fifty six. उसी प्रकार से फॉल का आंसर निकालना है, एफ ए डबल एल का। चलिए बता दीजिए दोस्तों, एफ का नंबर कितना होता है? सिक्स, ए का नंबर कितना होता है? वन, फिर अगेन ट्वेल्व और अगेन ट्वेल्व, तो बारह दोनों चौबीस, चौबीस और छः तीस और एक इकतीस। Option B is correct answer. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ऐसा चित्र बताइए जो निम्नलिखित श्रेणी के बीच के संबंध को सार्वजनिक उचित ढंग से दर्शाता है। देखिए वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, हमें यहाँ पर तीन एलिमेंट क्या दिए हैं? सोडा वाटर, मिनरल वाटर और लिक्विड। तो देखिए सोडा वाटर अलग होता है, मिनरल वाटर अलग होता है, परंतु ये दोनों क्या होते हैं? लिक्विड। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा आंसर क्या होगा? ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, मतलब जो बड़ा वाला रिंग है वह लिक्विड का हो जाएगा, एक रिंग चला जाएगा सोडा वाटर को और एक रिंग चला जाएगा किसको? मिनरल वाटर को। ठीक है, इसलिए ऑप्शन ए क्या होगा? बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन बोल रहा है पैंतीस छात्रों की एक पंक्ति में पी बाईं ओर से आठवां है, दाईं ओर से उसका स्थान क्या होगा? बस सिंपल है, यहाँ पर लगा दीजिए हमारा फॉर्मूला, टोटल इक्वल्स टू एक तरफ का प्लेस प्लस दूसरी तरफ का प्लेस माइनस वन। टोटल कितने दिए हैं? थर्टी फाइव। एक तरफ से प्लेस कितना दिया है? आठवां, दूसरी तरफ से प्लेस निकालना है माइनस वन। तो यहाँ पर आठ में से एक चले गए, कितना हो गया? सात। उस सात को उठाकर इधर ले आएंगे बराबर के, तो क्या हो जाएगा? माइनस का सात। पैंतीस में से यहाँ पर हम सात को माइनस कर देंगे तो क्या बच जाएगा? Twenty eight. क्लियर है? तो यहाँ पर अट्ठाईस हमारा आंसर होगा। दूसरी तरफ से जो है, या बोल सकते हैं दाईं ओर से छात्र का स्थान, या बोल सकते हैं पी का स्थान क्या होगा? Twenty eight. Option A is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए फ्रेंड्स, वेन आरेख का चयन करें जो दिए गए तीन वर्गों के बीच के संबंध को सर्वोत्तम दर्शाता है। वेन आरेख का चयन करना है जो तीन दिए गए वर्ग हैं उनके बीच के सर्वोत्तम दर्शाता है, ठीक है, संबंध को मतलब। चलिए वेन आरेख का क्वेश्चन है, क्या तीन एलिमेंट दिए हैं यहाँ पर हमें? कलम, मेज और लेखन सामग्री। अब देखिए जो कलम है वो तो काय में जाएगी? लेखन सामग्री में, और मेज क्या हो जाएगी? अलग। तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा? थर्ड।
किस प्रकार से देखिए, कलम जो है वह लेखन सामग्री है, तो ये हो जाएगी कलम, ये हो जाएगा लेखन सामग्री, और मेज क्या हो जाएगी अलग। क्लियर सभी को? चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ वर्ड से क्वेश्चन लिया गया है। वॉशिंगटन, न्यूयॉर्क, लास वेगास और सिडनी। तो हम सभी को पता है यहाँ पर वॉशिंगटन, न्यूयॉर्क और लास वेगास ये तीनों एक ही कंट्री के हैं, ये तीनों एक ही जगह के, मतलब यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। और सिडनी बात कर रही है मतलब किसकी बात चल रही है, ऑस्ट्रेलिया की। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया जो है मतलब सिडनी जो है ऑस्ट्रेलिया का हिस्सा है, ये अलग है, बाकी तीन हिस्से किसके हैं, अमेरिका के। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है प्रश्न आकृति, तो यहाँ पर हमें अब मिरर लगा दिया है नीचे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अभी तक हम जो पढ़ते आ रहे थे वहाँ पर केस क्या था कि इस प्रकार से जो है मिरर लगा रहता था, मतलब वर्टिकली लगा रहता था, और हमें यहाँ पर एक इमेज दी जाती थी या फिर यहाँ पर एक इमेज दी जाती थी। यहाँ पर इमेज देगा तो इसका हम रिवर्स कर लेते थे, मतलब लेफ्ट राइट इंटरचेंज कर लेते थे। यहाँ पर इमेज देता था तो भी हम लेफ्ट राइट को इंटरचेंज कर लेते थे, परंतु अब देखिए मिरर जो है वो यहाँ पर उन्होंने नीचे एक्सिस पर लगा दिया है। ठीक है, अब नीचे एक्सिस पर यदि यहाँ पर मिरर लगा हुआ है तो अब हमको करना क्या होगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर भी वैसे मिरर में लेफ्ट और राइट चेंज होता है, परंतु यहाँ पर मिरर की जो है पोजीशन चेंज कर दी है, इसलिए यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर अप डाउन चेंज हो जाएंगे। आंसर निकालने के लिए क्या हो जाएंगे, अप डाउन चेंज हो जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए दोस्तों इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन थर्ड। जो झंडा ऊपर था वो नीचे चला जाएगा, जो यहाँ पर बबल वाला ये एक लाइन जो है यह भी ऊपर चली जाएगी, और ये जो पूरा फ़ोन जैसा बना हुआ एरिया है यह कैसा हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि मिरर दोस्तों कहाँ पर लगा हुआ है, अब नीचे की तरफ लगा हुआ है। अभी तक हमने जितने मिरर इमेज पढ़े थे वो कौन थे, वर्टिकल लगे हुए थे। ठीक है, तो इस प्रकार में लेफ्ट राइट चेंज होंगे, परंतु यहाँ पर मिरर नीचे लगा दिया है तो हमने क्या करा उसको, या तो आप इमेजिन कर लीजिएगा कि इस प्रकार से मिरर लगा हुआ या फिर अप डाउन को चेंज कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्या दिया गया है यहाँ पर, B E H K N Q, तो अगला क्या होगा। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं B E H K N Q, तो अगला क्या होगा। बस क्या करना है दोस्तों बता दीजिए, पहले से पहला एलिमेंट कनेक्ट करते हैं। यदि मैं बी से एच पर जा रहा हूँ तो बता दीजिए दोस्तों क्या हो रहा है, प्लस का सिक्स। ठीक है, एच से एन पर जा रहा हूँ तो भी क्या हो रहा है, प्लस का सिक्स, और एन में भी क्या जोड़ देंगे हम, प्लस का सिक्स। तो देखिए दोस्तों एन का नंबर होता है कितना, चौदह, चौदह में छः जोड़ा तो बीस पर क्या आता है, टी। चलिए अब दूसरे पद की बात कर लेते हैं। यदि ई से के पर जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है, प्लस का सिक्स, बोलिए क्लियर है। ई का नंबर पाँच, के का नंबर ग्यारह, मतलब छः जोड़ गया। ठीक है, ग्यारह में यदि मैं छः जोड़ रहा हूँ मतलब के में यदि मैं प्लस सिक्स कर रहा हूँ तो क्या आ रहा है, क्यू आ रहा है। तो यहाँ पर भी क्या करना होगा, प्लस का सिक्स। देखिए दोस्तों क्यू का नंबर कितना होता है, सत्रह, सत्रह और छः कितना, तेईस, तेईस पे क्या आता है, डब्ल्यू। तो यहाँ से दोस्तों हमारा आंसर क्या निकल के आ रहा है, T W, option C is correct answer.
क्लियर है सभी को? समझ में आ रहा है? दोस्तों आपको इन सभी क्वेश्चनों के अच्छे से प्रैक्टिस करना होगी, ठीक है? तो आपको ये सभी क्वेश्चन ईजिली बन जाएंगे। तो आपका जो एग्जाम है SSC MTS का, आप उसमें रीजनिंग में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर को गेन कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला है। प्रश्न आकृति यहाँ पर दी है। देखिए एक त्रिशूल लेकर एक पुतला खड़ा हुआ है। अब यहाँ पर वापस से जो मिरर है देखिए वर्टिकल लगा के दिया है। तो जब भी इस प्रकार का जो मिरर रहेगा उसमें लेफ्ट और राइट जो होंगे वो आपस में इंटरचेंज होंगे और अप डाउन कैसे रहेंगे दोस्तों, सेम रहेंगे, याद रखिएगा। चलिए अब यहाँ पर देखिए यह जो त्रिशूल है यह किस तरफ चला जाएगा, राइट हैंड साइड चला जाएगा। अब देखिए चारों ऑप्शन में केवल एक ही ऑप्शन ऐसा दिख रहा है जिसमें त्रिशूल जो है वो राइट हैंड साइड में नजर आ रहा है। कौन से ऑप्शन, सेकंड। तो यही होगा हमारा सही आंसर, ठीक है। जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को इमेजिन करना है यहाँ पर और आपको सॉल्व करके टिक करके आगे बढ़ जाना है। अगला क्वेश्चन देखिए, ए सी एफ जिस प्रकार संबंधित है जे एल ओ से, उसी प्रकार से जी I L संबंधित होगा किससे। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं A C F related to J L O as it is G I L related to what. ठीक है, अब व्हाट तो निकालना ही है, निकालते हैं। देखिए क्या करना है, पहले से पहले एलिमेंट को कनेक्ट करना है। यदि मैं ए से जे पर जाता हूं तो कितना जुड़ रहा है दोस्तों, नौ जुड़ रहा है। यदि मैं सी से एल पर जाता हूं तो कितना जुड़ रहा है, नौ जुड़ रहा है। यदि मैं एफ से ओ पर जाता हूं तब भी कितना जुड़ रहा है, नौ जुड़ रहा है। ठीक है, चलिए तो जिस प्रकार से यहाँ पर ऐड हुआ है उसी प्रकार से हमें यहाँ पर भी ऐड करना है। तो इनों में क्या करना है, प्लस का नाइन। तो देखिए जी का नंबर क्या होता है, सात। सात में आप नौ जोड़ दीजिए तो क्या आ जाएगा, सात और नौ सोलह। तो सोलह पे क्या आता है, पी। ठीक है, उसी प्रकार से देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है, आई। अब आई, आई का नंबर कितना होता है, नौ। नौ में नौ जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा, अठारह। ठीक है, अठारह पे क्या आता है दोस्तों, आर. और एल, एल का नंबर कितना, ट्वेल्व। बारह और नौ कितना हो गया दोस्तों आपका, इक्कीस। क्या आ जाएगा, यू. तो यहाँ से दोस्तों हमारा आंसर क्या आ जाएगा, option D, P R U. Clear है सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न आकृति यहाँ पर क्या दी गई है, इस प्रकार से हमें आकृति दी गई है और उत्तर आकृति दी गई है चार। अब इन चारों में से कौन सी आकृति को यदि हम यहाँ पर फिट करेंगे तो डायग्राम कंप्लीट हो जाएगा, मतलब एम्बेडेड फिगर से क्वेश्चन लिया गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर यदि हम आकृति को ध्यान से देखें तो हमें एक इस प्रकार का एरो चाहिए रहेगा, मतलब इस प्रकार का सॉरी ट्रायंगल चाहिए रहेगा। तो यहाँ पर तीसरे और चौथे में ऐसा नजर आ रहा है। अब यहाँ पर देखिए यदि हम तीसरे ऑप्शन को यदि यहाँ पर रखेंगे तो प्रॉपर पूरी जो डायग्राम है वह क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। किस प्रकार से देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से डायग्राम बन जाएगा आपका। यह जो ट्रायंगल इस प्रकार आएगा, ये वाला एंगल इस प्रकार, ठीक है।
उसके बाद में यह वाला लाइन जो इस प्रकार आ जाएगी, ठीक है, ये वाली, और उसके बाद में बची हुई हिस्सा कौन सा दोस्तों, ये वाला, ठीक है। तो ये क्या करेगा, पूरे आकृति को कंप्लीट करेगा। Option third is correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, यदि प्लस से आशय है इंटू का, ठीक है, माइनस से आशय है डिवाइड का, इंटू से आशय है माइनस का, और डिवाइड से आशय हो किसका, प्लस का। तो हमें यहाँ पर एक इक्वेशन दी गई है, उसका मान ज्ञात करना है। चलिए बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो इक्वेशन दी है उसके साइन को चेंज कर लेते हैं। देखिए 16, अब डिवाइड की जगह पर क्या लिखना है, तो देखिए डिवाइड की जगह पर हमें लिखना है प्लस, तो यहाँ पर कर लेते हैं प्लस कितना, 4। फिर देखिए अगला इंटू, अब इंटू की जगह पर क्या लिखना है, तो देखिए इंटू से आशय क्या है, माइनस, तो यहाँ पर क्या कर देंगे माइनस टेन। फिर देखिए माइनस, माइनस से क्या आशय है, तो देखिए माइनस से आशय मतलब डिवाइड, मतलब माइनस की जगह पर क्या लिखना है, डिवाइड बाय फाइव, और प्लस मतलब क्या है, तो देखिए प्लस मतलब क्या दिया है, इंटू एट, ठीक है, और इसको सॉल्व करके आंसर लेके आना है, बिल्कुल सिंपल है। इसे मैं इस प्रकार लिख सकता हूँ दोस्तों, सोलह प्लस चार माइनस दस बटे पाँच इंटू आठ, बोलिए क्लियर है, ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया, पाँच दूना दस, ये कितना हो गया, आठ दूनी सोलह, ठीक है। तो सोलह प्लस चार, और यहाँ पर ये जो सोलह आएगा कैसा आएगा, माइनस का सोलह आएगा, तो प्लस के सोलह और माइनस के सोलह कैंसिल, तो अल्टीमेटली क्या बच गया हमारे पास आंसर चार। Option C is correct answer. Clear है सभी को? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो एम्बेडेड फिगर से लिया गया है। प्रश्न आकृति कुछ इस प्रकार दी गई है। अब इन चारों में से हमें बताना है कौन सी आकृति को यहाँ पर लगाने पर ये डायग्राम कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों ये तो। यहाँ पर देखिए दो सर्कल ऊपर नजर आ रहे हैं, उसी प्रकार से दो सर्कल कहाँ पर नजर आएंगे, नीचे की तरफ। अब देखिए ऐसा केवल एक ही ऑप्शन दिख रहा है, कौन सा, ऑप्शन फोर, बस सिंपल था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, यदि वर्ल्ड और फिर इसके बाद में क्या लिखा है एक्स पी एस एम ई और अगला क्या होगा। अब यहाँ पर जो है अल्फाबेटिक सीरीज दी है, आइए इसको लिख लेते हैं, W O R L D world, फिर अगला दिया है एक्स पी एस एम और ई। अगला जो है वो स्टेप निकालना है और उसके बाद वाला स्टेप दिया गया है जेड आर यू, ठीक है, इसको यू बना लेते हैं, जेड आर यू ओ और जी, ठीक है दोस्तों। चलिए अब यहाँ पर डब्ल्यू से एक्स पर जाएंगे तो क्या हो रहा है दोस्तों, डब्ल्यू से एक्स पर जाएंगे तो प्लस वन हो रहा है, ओ से पी पर जा रहे हैं तो भी क्या हो रहा है प्लस वन, आर से एस पर जा रहे हैं तो भी क्या हो रहा है प्लस वन, एल से एम पर जा रहे हैं तो भी क्या हो रहा है प्लस वन, और डी से ई पर जा रहे हैं तो भी क्या हो रहा है प्लस का वन। मतलब सभी कैरेक्टरों में प्लस का वन ऐड किया है तो अगला स्टेप आया है। अब अगला स्टेप भी कुछ इसी प्रकार निकालते हैं, सभी में क्या कर दो प्लस का वन, तो एक्स में एक जोड़ दो वाई आ जाएगा, ठीक है, पी में एक जोड़ दो क्यू आ जाएगा, एस में एक जोड़ दो टी आ जाएगा, एम में एक जोड़ दो एन आ जाएगा, और बचा कुचा ई, ई में एक जोड़ दो तो क्या जाएगा एफ।
इसको आगे चेक कर लीजिए। यदि इन सभी में हम प्लस वन ऐड करते हैं तो देखिए अगला स्टेप आ रहा है क्या, तो देखिए वाई से जेड, क्यू से आर, टी से यू, एन से ओ और एफ से जी, मतलब हमारा आंसर क्या है, सही है। ठीक है, बस देख लीजिए Y Q T N F, Y Q T N F, option A is correct answer. Clear है फ्रेंड्स सभी को? चलिए एक लास्ट क्वेश्चन बचा है दोस्तों, उसे भी देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स देखिए कथन निष्कर्ष से क्वेश्चन लिया गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। कथन क्या दिया है, सभी धातुएं प्लास्टिक हैं। आइए बनाते हैं कि सभी की सभी जो धातुएं हैं वह क्या है, प्लास्टिक है, तो इस प्रकार से कवर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सभी प्लास्टिक क्या है, फाइबर है। दूसरा कथन क्या दिया है, सभी के सभी प्लास्टिक क्या है दोस्तों, फाइबर है। ठीक है, चलो अब निष्कर्ष क्या दिया है उसे देख लेते हैं। कम से कम कुछ फाइबर धातुएं हैं। देखिए कुछ फाइबर धातुएं हैं, बाहर से अंदर की तरफ आते हैं, हमने पढ़ा है दोस्तों आउटर टू इनर में सम क्या होता है, फॉलो। और कम से कम का मतलब हमने क्या पढ़ा है, इसको क्या बोलते हैं, कुछ ही बोलते हैं। ठीक है, कुछ फाइबर क्या है, धातु है, तो पहला क्या होगा, सही। और अगला क्या दिया है, कुछ धातुएं फाइबर नहीं है, तो क्या होगा, गलत, हमारे रूल नंबर सेकंड से। ठीक है, रूल नंबर सेकंड क्या बोलता है, यदि कथन पॉजिटिव हो और निष्कर्ष डायरेक्ट नेगेटिव पूछा गया हो तो वह क्या होता है, गलत। तो यहाँ पर दोस्तों केवल पहला निष्कर्ष निकल रहा है, पहला निष्कर्ष अनुसरण कर रहा है, इसलिए हमारा आंसर होगा ए। यदि आपको दोस्तों क्वेश्चन अच्छे लगे हो, वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और दोस्तों इन सभी क्वेश्चनों को मेरे आपसे रिक्वेस्ट है, ज़रूर पढ़ के जाइए और इनकी प्रैक्टिस करके जाइए, आपको एग्जाम में डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा।